हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका MS Study Guru पर। सो, आज का ये जो मैराथन है ये इकोनोमेट्रिक्स का है। Ugc Net Economics के लिए इकोनोमेट्रिक्स के जो जो टॉपिक्स इंपॉर्टेंट हैं, जिन जिन टॉपिक्स में आपको जितना जितना करना है वो इस मैराथन में आपको कंप्लीट मिलेगा। और इसमें मैंने आपको सिर्फ इकोनोमेट्रिक्स वाला पार्ट करवाया है, जो स्टेटिस्टिक्स वाला पार्ट है वो इस पर नहीं है, इस वो इसमें नहीं है, ठीक है जी। सो, ये मैराथन आपको कैसा लगा एंड में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और दूसरों के साथ भी लाइक शेयर कीजिएगा। होपफुली ये मैराथन आपके बहुत काम आएगा Ugc Net Economics के एग्जाम के लिए। इसके अलावा अगर आप सेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या पीजीटी इकोनॉमिक्स एग्जाम की या सेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, उसमें भी आपके उस, उस उन एग्जाम्स के लिए भी ये मैराथन आपका हेल्पफुल रहेगा। Hello everyone, welcome to MS Study Guru. आप सबके लिए गुड न्यूज़ है, मैं इकोनोमेट्रिक्स का कोर्स स्टार्ट कर रही हूँ Ugc Net Economics के लिए। सो, मैंने एक Telegram ग्रुप में अपने पोलिंग करवाई थी जिसमें मैंने आपको पूछा था कि अगला कौन सा यूनिट यूट्यूब पर स्टार्ट किया जाए। माइक्रो इकोनॉमिक्स मैंने सारा कंप्लीट करवाया है अभी अभी। सो, uh, मुझे सबसे ज़्यादा जो पोल uh, में रिक्वेस्ट है वो स्टैट्स एंड इकोनोमेट्रिक्स वाले कोर्स को लेके आई। सो करंटली मैं आपको इकोनोमेट्रिक्स वाला पोर्शन स्टार्ट करवा रही हूँ। आज उसका फर्स्ट क्लास है क्लासिकल लीनियर रिग्रेशन मॉडल, और इस कोर्स में हम वो टॉपिक्स भी कवर करेंगे जो आपको 2023 वाले एग्जाम में पूछे गए, साथ साथ में उनको लेके भी चलेंगे, ठीक है। अगर आप नए आए हो चैनल पर तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में मेरी सारी डिटेल्स बताई गई हैं, मेरे Telegram चैनल का लिंक दिया गया है। कंप्लीट कोर्स मेरा सारे यूनिट्स का, अगर आप सेट की, टेट की या नेट की तैयारी कर रहे हो उसके लिए आपको मेरा पूरा कंप्लीट कोर्स अवेलेबल होगा अनअकैडमी पर। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया मेरी प्रोफाइल का, मेरा कोड भी दिया गया डिस्क्रिप्शन में आपको, और मेरी Ugc Net Economics की बेस्ट सेलिंग बुक का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। So let's start from the classical linear regression model. तो मैं सबसे पहले आपको कुछ क्वेश्चंस दिखा देती हूँ। इन क्वेश्चंस को आप पहले पढ़ लीजिए, जब हम ये टॉपिक समझ लेंगे उसके बाद इन क्वेश्चंस को सॉल्व करने की तरफ आएंगे। ये क्वेश्चन 2023 के अभी वाला जो एग्जाम हुआ था आपका इकोनॉमिक्स का, उसमें पूछे गए थे। इनमें से कौन सी एजम्पशन है जो क्लासिकल लीनियर रिग्रेशन मॉडल को सेटिस्फाई करती है। मतलब आपको एजम्पशन से क्वेश्चंस आते हैं। ये स्लॉट वन में था और ये स्लॉट टू में क्वेश्चन आया था कि इनमें से कौन सी assumptions classical linear regression model की है, ठीक है। सो हम ये सारा पहले समझते हैं। तो देखिए, सबसे पहले simple linear regression model, simple linear regression model या you can say classical linear regression model, वही चीज है। सो, जो आपका सिंपल लीनियर रिग्रेशन मॉडल है वो कुछ इस ढंग से बनता है। ये यहाँ पे सिंपल लीनियर रिग्रेशन मॉडल बना हुआ है। एक मिनट, यहाँ पे थोड़ा सा करेक्ट करिएगा please. Here it is alpha, ठीक है, एक मिनट।
Here it is alpha, ठीक है। So basically simple linear regression एक टेक्निक है इकोनॉमिक वेरिएबल्स में रिलेशनशिप मेजर करने की। You can say in other words, ये जो एक सिंपल लीनियर रिग्रेशन मॉडल होता है इसमें एक हमारे पास डिपेंडेंट वेरिएबल होता है और एक हमारे पास इंडिपेंडेंट वेरिएबल होता है, and we are supposed to find the value of dependent variable. ठीक है, डिपेंडेंट वेरिएबल की वैल्यू को हमको फाइंड करना होता है on the basis of given value of independent variable. ठीक है, सो एक एग्जांपल से इस मॉडल को हम समझेंगे। सिंपल एग्जांपल मैं डिमांड एंड प्राइस की लेके ही चलूंगी, जो इकोनॉमिक स्टूडेंट्स के लिए सबसे ईजी है अंडरस्टैंड करना। ये आपका जो मॉडल बना है इसमें y आपका डिपेंडेंट वेरिएबल है, इसको हम इंडिजिनस वेरिएबल के नाम से भी जानते हैं या इसको रिग्रेसेंट भी बोलते हैं। आर से, एक मिनट पेन ब्लैक ही कर लेती हूँ, you can say regressand. ठीक है, ये जो अल्फा होता है जिसे इंटरसेप्ट, इंटरसेप्ट टर्म है, कांस्टेंट रहता है ये। ये बीटा जो है ये स्लोप टर्म होती है, ये भी कांस्टेंट है। एक्स आपका एक्सप्लेनेटरी वेरिएबल, इसके नाम जरूर देख लो, नाम पता होने चाहिए। This x is your independent variable भी इसको बोलते हैं, एक्सोजेनस वेरिएबल भी बोलते हैं, एक्सप्लेनेटरी वेरिएबल भी बोलते हैं, एक्सप्लेनेटरी वेरिएबल भी बोलते हैं, एंड इसे रिग्रेसर भी बोल सकते हो, रिग्रेसर भी। ठीक है, और ये जो आपका म्यू आई है इसको हम डिस्टर्बेंस टर्म या एरर टर्म बोल सकते हो, या इसको आप रेसिडुअल के नाम से भी जान सकते हो, रेसिडुअल। तो इसके बारे में हम अभी समझते हैं। सो लेट्स सी, मान लीजिए अब इकोनॉमिक्स में हम पढ़ते हैं कि जो डिमांड है वो प्राइस का फंक्शन है, यानी कि जो डिमांड है वो प्राइस पे डिपेंड करती है। इसका मॉडल बनाएंगे, अगर मैं अगर मैं इसका मॉडल बनाऊंगी it will be like that. इसमें y जो है ये आपका क्या है, क्वांटिटी डिमांडेड, x जो है ये आपका क्या है, प्राइस है। ठीक है, तो बेसिकली और quantity demanded in this model is a dependent factor and price is independent variable. ठीक है, और ये जो म्यू है बेसिकली इसका मतलब होता है एरर टर्म। मान लीजिए अब की जो डिमांड में चेंजेस आ रहे हैं, जैसे हम लॉ ऑफ डिमांड पढ़ते हैं, जो डिमांड में चेंजेस आते हैं वो प्राइसेस के अलावा कुछ और फैक्टर्स के कारण भी आते हैं, but we all assume these factors constant. Ceteris paribus की अजम्पशन लेके चलते हैं कि जो अदर फैक्टर्स हैं जैसे कि इनकम, टेस्ट, हैबिट्स, उनको हम कांस्टेंट मान के चलते हैं और सिर्फ यहाँ पे price as a explanatory variable मैं कंसीडर कर रही हूँ। तो वो जो सभी ऑल फैक्टर्स को मैं कांस्टेंट लेके चल रही हूँ ना, वो कहीं ना कहीं मेरे एरर का कारण बनते हैं, ये एरर का कारण बनते हैं। वैसे एरर की स्पेसिफिक डेफिनेशन होती है the difference between observed value and true value. ठीक है, जो मेरी ट्रू वैल्यू है और जो जो ऑब्जर्व की है वो वैल्यू, उसमें डिफरेंस जो है वो आपका एरर टर्म है। ठीक है, सो अब क्वांटिटी डिमांडेड प्राइस पर के अलावा कुछ और फैक्टर्स पर भी डिपेंड करती है, कुछ और फैक्टर्स के द्वारा भी प्रभावित होती है, बट उन सभी फैक्टर्स को मैं कांस्टेंट लेके चल रही हूँ। तो वही जिन फैक्टर्स को मैं कांस्टेंट लेके चल रही हूँ, असल में एरर उन फैक्टर्स को रिप्रेजेंट करता है यहाँ पे। ठीक है, सो ये एक आपका सिंपल लीनियर रिग्रेशन मॉडल इस तरह से बनता है। अब हम इसकी अजम्पशंस की तरफ चलते हैं। सो, देखिए, सबसे पहले इसका अजम्पशन ये समझिए, error terms are random. Error terms are random, ये आपने बहुत नॉर्मली सुनी होगी, बहुत बार ये अजम्पशन शायद कहीं ना कहीं पढ़ी भी होगी अपने मास्टर्स या बैचलर्स की क्लासेस में, that error terms are random. इसका बेसिकली मतलब है कि जो एरर टर्म की वैल्यू है that depends upon chance, chance पे डिपेंड करती है इसकी वैल्यू, पॉजिटिव भी हो सकती है, नेगेटिव भी हो सकती है या जीरो भी हो सकती है। अब आपका जो ये एरर टर्म है इसका एक्सपेक्टेड वैल्यू जीरो होता है। एरर टर्म की एक्सपेक्टेड वैल्यू का मतलब होता है mean of error term. Error term के एक्सपेक्टेड वैल्यू का मतलब होता है mean of error term. So expected value of error term is zero का मतलब है कि जो एरर टर्म का मीन होता है दैट इज जीरो, ठीक है। इसी तरह एरर टर्म के स्क्वायर की एक्सपेक्टेड वैल्यू का मतलब होता है वेरिएंस। एरर टर्म के स्क्वायर की एक्सपेक्टेड वैल्यू अगर मैं कर दूं तो this is this is variance of error term. और एरर टर्म का जो वेरिएंस होता है it is absolutely constant, constant variance होता है एरर टर्म का। ध्यान से इस चीज को समझ लीजिए, अगर मेरा एरर टर्म का वेरिएंस कांस्टेंट ना हो तो एक इकोनोमेट्रिक्स में प्रॉब्लम क्रिएट होती है जिसको हम बोलते हैं हेट्रोसेडास्टिसिटी की प्रॉब्लम, ठीक है। देखिए, अगर ये वेरिएंस कुछ इस तरह से लिखा होता, U I square sigma square U के साथ आई होता, तो इस आई का मतलब ये होना था कि मेरी वेरिएंस की वैल्यू चेंज हो रही है, आई का मतलब वन टू थ्री फोर वो चेंज हो रही है। तो अगर वेरिएंस की वैल्यू कांस्टेंट ना होके चेंज होती जाए तो the problem will be heteroscedasticity, वो प्रॉब्लम आ जाएगी, वो वायलेशन है सिंपल लीनियर रिग्रेशन मॉडल के अजम्पशन को, ठीक है। बट <clears throat> द अजम्पशन इज कि आपका एरर टर्म का वेरिएंस कांस्टेंट है, यानी कि there is homoscedasticity here. Hetero का उलट होता है होमोसेडास्टिसिटी। तो ये तीन प्रॉब्लम्स आपकी होती हैं, heteroscedasticity, multicollinearity and auto correlation. इस पर अलग लेक्चर में समझेंगे, बेसिक में अभी आपको उसका समझा रही हूँ, ठीक है। सो <clears throat> देन ये हो गया मीन एरर टर्म। हाँ, एक्स आपके नॉन रैंडम रहते हैं, यू कैन से एक्स की जो वैल्यूज हैं वो आपकी फिक्स्ड रहती हैं। इसका मतलब ये है <clears throat> एक्स की वैल्यू का फिक्स्ड रहना, that means I am supposed to record quantity sold each day at same price. ध्यान से समझिएगा, अभी मैंने मॉडल ये वाला करवाया था आपको। एक्स की वैल्यू फिक्स का क्या मतलब है, प्राइस फिक्स है, प्राइस फिक्स है, फिक्स प्राइस पे मैं डिमांड कंसीडर कर रही हूँ अलग अलग दिन की। पहले दिन इस प्राइस पे कितनी डिमांड है, दूसरे दिन इस प्राइस पे कितनी डिमांड है। कहने का मतलब कि मैं y की अलग अलग वैल्यूज को फाइंड करना चाह रही हूँ at the same value of x, at the same price I am suppose to find quantity demanded at different days.
है ना, या फॉर डिफरेंट इंडिविजुअल्स। तो वो चीज़ मतलब एक्स यहाँ पे that's why assume to be fixed. समझ के बात। अब जो एक्स है, जो एरर टर्म है that belongs to normal distribution. Normal distribution से कोई चीज़ अगर बिलोंग करती है तो उसका मतलब क्या होता है कि उसका मीन जीरो है और वेरिएंस कांस्टेंट है, that is sigma square U. So अब ये हमने पढ़ ही लिया कि जो एरर टर्म है उसका मीन जीरो है और वेरिएंस कांस्टेंट है, दैट इज सिग्मा स्क्वायर, ठीक है। सो आगे चलते हैं, errors are non auto correlated. Errors are non auto correlated का मतलब है कि एरर टर्म की डिफरेंट वैल्यूज में कोई रिलेशनशिप नहीं है, यानी कि error term at period one is not related with error term at period two, ठीक है। There is no problem of auto correlation, but अगर ऑटो कोरिलेशन की प्रॉब्लम आ जाती है, this is a violation of the assumption of the simple linear regression model, auto correlation. दूसरी प्रॉब्लम हमारी सिंपल लीनियर रिग्रेशन मॉडल की, दूसरी प्रॉब्लम हमारी इकोनोमेट्रिक्स की। पहली प्रॉब्लम मैंने यहाँ पे हेटेरोस्डासिटी बताई थी, दूसरी प्रॉब्लम यहाँ पे आएगी ऑटो कोरिलेशन, अगर ये अजम्पशन वायलेट हो जाएगी, ठीक है। अगला है यहाँ पे U is independent of the explanatory variable. इसका मतलब ये है कि आपका एक्स एंड यू, यानी कि एक्सप्लेनेटरी वेरिएबल एंड यू, इनमें कोई भी रिलेशनशिप नहीं है, इनमें कोई भी रिलेशनशिप नहीं है। अगर ये रिलेशनशिप आ जाए ना, इससे आएंगी आपकी साइमल्टेनियस इक्वेशन मॉडल। सुना होगा कभी आपने, एग्जाम में क्वेश्चन भी आए हुए हैं। अगर ये अजम्पशन वायलेट हो जाए ना, तो फिर जो हमारा साइमल्टेनियस इक्वेशन मॉडल बनता है ना, वो इस अजम्पशन के वायलेशन के कारण ही बनता है। उसमें explanatory variable and error term में रिलेशनशिप होता है। इंडिपेंडेंट का मतलब है कि इनमें रिलेशनशिप नहीं है। Error term and explanatory variable में रिलेशनशिप नहीं है तो ये इंडिपेंडेंट है। अगर मैं इनको नॉट इक्वल टू जीरो कर दूंगी, that means relationship इनमें होगा, ठीक है। फिर X are uncorrelated, X are uncorrelated यानी कि जो एक्सप्लेनेटरी वेरिएबल है वो आपस में कोरिलेट नहीं करते। बेसिकली ये अजम्पशन वहीं पे लागू होगी अगर आपके पास सिंपल लीनियर नहीं, मल्टीपल लीनियर रिग्रेशन मॉडल हो। What is a multiple linear regression model? इस तरह से अगर मैं इसको लिखूं, alpha plus beta X one plus beta naught beta one X two plus mu, ये आपका एक मल्टीपल लीनियर रिग्रेशन मॉडल बन गया क्योंकि यहाँ पे एक्सप्लेनेटरी वेरिएबल एक से ज़्यादा है, ठीक है। लेट्स कंसीडर अगर मेरे पास y जो है, y जो है वो मेरी डिमांड है या क्वांटिटी डिमांडेड है, x1 जो है ये मेरी इनकम है एंड x2 जो है ये मेरी वेल्थ है, मान लीजिए, ठीक है। तो अगर इन दोनों में रिलेशनशिप आ जाए, इन दोनों में रिलेशनशिप, इनकम एंड वेल्थ में रिलेशनशिप आ जाए, होता है इनकम एंड वेल्थ में रिलेशनशिप, बहुत नॉर्मल बात है। अगर आपकी इनकम ज़्यादा तो आपकी वेल्थ भी ज़्यादा होगी, है ना। तो एक्सप्लेनेटरी वेरिएबल्स में रिलेशनशिप आना There is a problem of multicollinearity. तीसरी प्रॉब्लम है इकोनोमेट्रिक्स की मल्टी कॉलिनियरिटी। ये अगर प्रॉब्लम आ जाए तो this is a violation of the assumption of simple of multiple linear regression model, ठीक है, बट ये नहीं आनी चाहिए। लीनियर रिग्रेशन मॉडल की अजम्पशन में ये प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। जो आपके एक्सप्लेनेटरी वेरिएबल्स हैं <clears throat> वो रिग्रेशन मॉडल में आपके अनकोरिलेटेड होने चाहिए, यानी कि x one and x two में कोई रिलेशनशिप नहीं होना चाहिए। अगर रिलेशनशिप आ जाता है तो there is a third problem, multicollinearity. Basic समझ गए इकोनोमेट्रिक्स के इस मॉडल का। अब इसके बाद आपका जो अगला लेक्चर होगा वो प्योरली इस पर होगा, heteroscedasticity, multicollinearity and auto correlation. ये तीनों के मतलब विद एग्जाम्पल, मतलब वैसे मैंने आपको बेसिक मतलब इन तीनों के अभी समझा दिए हैं। इनकी टेस्ट जो होते हैं इनको डिटेक्ट करने के, इनके कॉन्सिक्वेंसेज जो होते हैं वो हम सब करेंगे। And I am damn sure कि अगर आप इकोनोमेट्रिक्स का ये वाला कोर्स कर लेते हैं, अपने UGC NET economics या सेट इकोनॉमिक्स या फिर टेट इकोनॉमिक्स, नेट इकोनॉमिक्स है ना, जितने भी सेट टेट के टीचिंग लेवल के एग्जाम्स होते हैं इकोनॉमिक्स के, उन सब के लिए इतना इकोनोमेट्रिक्स अगर आप कर लेते हैं तो अगर पांच क्वेश्चन इकोनोमेट्रिक्स के आएंगे तो I am hundred percent sure कि पांच में से चार तो कम से कम आप बिल्कुल सही करके आओगे, ठीक है। वैसे तो पांच ही सही करोगे, बट अगर कई बार होता है ना लर्नर्स इनडायरेक्ट क्वेश्चन आ जाता है वो भी नहीं कर पाते, है ना, तो कम से कम चार तो ठीक करके आओगे ही आओगे। Hello everyone, welcome to MS Study Guru. So ये आपका दूसरा पार्ट है इकोनोमेट्रिक्स की सीरीज का। एज you know हमने कंप्लीट इकोनोमेट्रिक्स की एक सीरीज शुरू की है इस चैनल पर, जिसमें हम सिंपल लीनियर रिग्रेशन मॉडल पढ़ चुके हैं। आज हम पढ़ेंगे heteroscedasticity, multicollinearity and auto correlation, ठीक है। मैं आपको उतना पढ़ाऊंगी जितना आपके नेट इकोनॉमिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से जरूरी है, ठीक है जी। अगर आप पहली बार चैनल पर आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और पूरी जानकारी लेने के लिए वीडियो को एंड तक देखिएगा। अदर थिंग is कि स्टैटिस्टिक्स का मैंने दूसरे चैनल पर कंप्लीट कोर्स शुरू किया हुआ है, उन सारी क्लासेस की डिटेल्स आपको Telegram पे मिलेंगी। Telegram चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, उसको फॉलो कर लेते हैं तो मेरी दूसरे चैनल्स पर या जहां पर भी मेरी क्लासेस होती है उसके लिंक्स आपको मिल जाएंगे, ठीक है जी। पूरा कोर्स लेने के लिए भी डिस्क्रिप्शन में आपको सारी डिटेल्स दी गई हैं, मेरा कोड दिया गया है और मेरी बेस्ट सेलिंग बुक का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, ठीक है। So this is a second class. जो बच्चा आज की क्लास देख रहा है, जिसने पहला पार्ट नहीं देखा था सिंपल लीनियर रिग्रेशन मॉडल वाला, इससे पहले जाके वो भी देख लीजिएगा, ठीक है। So let's start this session. तो आज हम बात करने वाले, मैंने उस क्लास में ना आपको सारी अजम्पशंस पढ़ाई थी सिंपल लीनियर रिग्रेशन मॉडल की, ठीक है। तो अगर आपने वो अजम्पशंस देखी हैं तभी इसको कंटिन्यू करिएगा इस क्लास को। तो the let's see heteroscedasticity.
The second one is multicollinearity, multicollinearity, and the third one is autocorrelation, autocorrelation. ठीक है, सो फर्स्टली लेट्स अंडरस्टैंड, इन तीनों में से, ये तीनों कंसेप्ट्स इंपॉर्टेंट हैं, इन तीनों में से आपको इस बार वाले एग्जाम में दो दो क्वेश्चंस दोनों शिफ्ट्स में आए थे। ठीक है, तो आप सोच के देख लीजिए, the concept is very important. So सबसे पहले हम बात करते हैं हेटेरोसेडास्टिसिटी की। बेसिकली हेटेरोसेडास्टिसिटी में क्या रहता है, जब एक रिग्रेशन मॉडल में, मैंने आपको लास्ट लेक्चर में डिस्टर्बेंस टर्म क्या होती है, डिपेंडेंट इंडिपेंडेंट वेरिएबल क्या, सब समझाया था। So when I am saying कि जो डिस्टर्बेंस टर्म है दैट इज चेंजेस, वो उसका वेरिएंस जो है वो ऑब्जर्वेशन टू ऑब्जर्वेशन चेंज हो रहा है। Let's see, when I am saying disturbance variance changes from observation to observation, ठीक है, देखिए डिस्टर्बेंस टर्म क्या होती है, म्यू आई जो हमने पढ़ा था, उसका वेरिएंस क्या पढ़ा था एजम्पशन में, that is expected value of U I square का मतलब है वेरिएंस ऑफ डिस्टर्बेंस टर्म या error term. When I am saying कि इसका वेरिएंस जो है वो सिग्मा स्क्वायर यू ही है या सिग्मा स्क्वायर ही है सिर्फ, दैट मीन्स वो कांस्टेंट है। When I am saying कि डिस्टर्बेंस टर्म का वेरिएंस जो है this is equal to sigma square U I, अब आई का मतलब क्या हो गया कि जैसे जैसे ये ऑब्जर्वेशंस बदलेंगे वैसे वैसे ये वेरिएंस भी बदल रहा है। ठीक है, so this is basically heteroscedasticity problem. ठीक है, when the variance of observe, uh, error term या disturbance term changes from observation to observation, this is homoscedasticity and this is heteroscedasticity. This is a basic definition. मैं आपको डायग्राम से भी अभी समझाऊंगी। सबसे पहले हम बेसिक डेफिनेशंस की बात करते हैं। Okay, so the second one is multicollinearity here. ये जो स्लाइड्स हैं इनके स्क्रीनशॉट्स साथ में ही आप ले लीजिएगा because I will erase this and then rewrite. ठीक है, the second one is multicollinearity. Multicollinearity you can say linear correlation among explanatory variables. देखिए मल्टीकोलिनियरिटी की प्रॉब्लम पहली चीज तो ये एक, मल्टीपल रिग्रेशन मॉडल में ही आएगी, मतलब अगर उस मॉडल में एक्सप्लेनेटरी वेरिएबल्स एक से ज्यादा हैं तभी मल्टीकोलिनियरिटी की प्रॉब्लम आएगी, है ना। तो you can simple, in simple language you can say there is a correlation between explanatory variables of a regression model, of a regression, और ये जो रिग्रेशन मॉडल है ये कोई क्या होगा, मल्टीपल रिग्रेशन मॉडल होगा, यानी कि उसमें जो वेरिएबल्स हैं वो मल्टीपल होंगे। Let's see if I am saying the model is alpha naught plus beta naught x one plus beta one x two plus mu, this is your model. If I am saying, ध्यान से एग्जांपल समझिएगा, if I am saying Y जो है वो मेरी कंजम्पशन है, कंजम्पशन है, एक्स वन जो है ये इनकम है, एंड एक्स टू जो है ये वेल्थ है, वेल्थ है। तो my target की कंजम्पशन जो है वो डिपेंड कर रही है इनकम पर भी और वेल्थ पर भी, ऐसा ही है। कंजम्पशन जो है वो डिपेंड कर रही है इनकम पर भी और वेल्थ पर भी। अब कंजम्पशन इनकम पर कितना डिपेंड कर रही है उसे ये बीटा नोट शो करेगा because it is a slope of x one, और वेल्थ पर कंजम्पशन कितनी डिपेंड कर रही है उसको शो करेगा beta one. Fine. If I am saying there is a relationship between x one and x two, अगर मैं कहूँ कि x one and x two के बीच में रिलेशन आ गया, कैसे आया रिलेशन? इनकम एंड वेल्थ में रिलेशन तो होता ही है। अगर मेरी इनकम ज्यादा तो मेरे पास वेल्थ भी ज्यादा होगी, है ना। अगर किसी की इनकम कम है तो उसकी वेल्थ भी कम होगी। There is को relationship between x one and x two, that there is a problem of multicollinearity. समझ गए बात को? ठीक है। अब तीसरा प्रॉब्लम आता है यहाँ पे auto correlation. So you can say autocorrelation is basically correlation between different, यहाँ पे एक्सप्लेनेटरी वेरिएबल्स में कोरिलेशन था, जो ऑटो कोरिलेशन है इसमें डिस्टर्बेंस टर्म की वैल्यूज में कोरिलेशन रहता है, correlation between different values of disturbance term, जिसको आप एरर टर्म भी बोलते हो। इसको रिप्रेजेंट करने के लिए सिंपली आपने आ, मेरे से वो सिंपल लीनियर रिग्रेशन मॉडल की अजम्पशंस पढ़ी थी, उसमें हमने क्या पढ़ा था कि expected value of U I U J जो है उसको जीरो लिया जाता है सिंपल लीनियर रिग्रेशन मॉडल की एजम्पशंस में, है ना। That means U I and U J में कोई कोरिलेशन नहीं है। बट अगर U I and U J not equal to zero हो जाए, नॉट इक्वल टू जीरो हो जाए, so what it means, it means there is a problem of auto correlation. ठीक है, it means there is no auto correlation. अगर एरर टर्म की डिफरेंट वैल्यूज की एक्सपेक्टेड वैल्यू जीरो है, that means there is a no auto correlation, जो हमारी एजम्पशन थी एक मॉडल की, लीनियर रिग्रेशन मॉडल की। But if different values of error term, उनकी expected value that is not equal to zero, then there is a problem of auto correlation here. ठीक है, फाइन। अभी हम आगे चलते हैं।
एक मिनट, यस, द अदर थिंग, अभी जैसे मैंने आपको हेटेरोस्डासिटी करवाया था, इनके हम टेस्ट करेंगे। अच्छा, टेस्ट करने से पहले मैं आपको थोड़ा हेटेरोस्डासिटी डायग्रामेटिकली दिखा देती हूँ। देखिए, अगर मैं इस साइड एरर टर्म ले रही हूँ, एक्स आई ले रही हूँ, इफ आई एम सेइंग कि कुछ ऐसे कर्व बन रहा है मेरा, what is this? This is heteroscedasticity. यहाँ पे हेटेरोस्डासिटी है बिकॉज ऑब्जर्वेशंस के साथ मेरी, अ, ये वैल्यूज जो है ई आई की, ये भी बदल रही हैं जी। अगर मेरा कर्व इस तरह से बने, E I and X I, there is no heteroscedasticity, क्योंकि ऑब्जर्वेशंस के बदलने के साथ मेरी ई आई की वैल्यू नहीं बदल रही। So this is a curve for homoscedasticity and this is a curve for heteroscedasticity. Fine, ठीक है, ओके। देन हम टेस्ट्स की तरफ चलते हैं। सो डिफरेंट टेस्ट, अब हेटेरोस्डासिटी को डिटेक्ट करने के टेस्ट देखिए। सबसे पहला टेस्ट इसका रहता है स्पेयरमैन का, स्पेयरमैन का test, that is Spearman rank correlation test भी हम जिसको बोल देते हैं। Then the second one is Glejser test, Glejser test, G L E J E R. Then it is Park test, P A R के बहुत टेस्ट हैं इसके। Then it is White test, then it is Goldfeld Quanter test, Goldfeld Quanter test. ठीक है, ये नाम है, नाम याद रखने हैं आपको सिर्फ हेटेरोस्डासिटी के। इसी तरह मल्टी कोलिनियरिटी, अब मल्टी कोलिनियरिटी के टेस्ट के जो नाम है वो बहुत वो है डिफिकल्ट से। मल्टी कोलिनियरिटी के test, that is variance inflation factor, V I F. You can return right here variance inflation factor. Then it is also condition index, condition index.
Then Ferrar Glauber test, Ferrar Glauber test, इसमें तीन स्टैटिस्टिक आगे यूज होते हैं, T test, F test, chi square test. Then एक होता है इसका नाम Frisch confluence and bunch map. मैंने कहा था इसके नाम डिफिकल्ट हैं but you have to remember it. अब जो नाम है ये तो याद रखने पड़ेंगे, इसमें हम क्या करें। Bunch map analysis, Frisch confluence and bunch map analysis. चलो आ, ये इसके टेस्ट हैं मल्टी कॉलिनियरिटी के, एंड ऑटो कोरिलेशन के बहुत सिंपल हैं। ऑटो कोरिलेशन के सिर्फ दो ही टेस्ट हैं जिनमें एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो, इसका पहला टेस्ट जो है that is Durbin Watson test, और ये टेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे आपको न्यूमेरिकल क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है। Durbin Watson test numerical question के इस फार्मूले से आता है, D is equal to two one minus lambda cap. This is a formula for Durbin Watson test. ठीक है, here D is Durbin Watson statistic and lambda cap is coefficient of auto correlation. तो होता है क्या, या तो आपको ये दिया होगा ये पता करने के लिए कहा होगा, या ये दिया होगा ये पता करने के लिए कहा होगा। ठीक है, इस तरह से। और ये जो डर्बिन वैटसन स्टैटिस्टिक है ना, इसकी वैल्यू जीरो टू फोर के बीच में लाई करती है, जीरो टू फोर के बीच में। ठीक है, दूसरा इसका टेस्ट होता है non Newman ratio test, non Newman ratio test. ठीक है, so these are the various test for detecting the problems. Fine, अब इसके बाद हम इनके कॉन्सिक्वेंसेस करेंगे। तो वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, कॉन्सिक्वेंसेस। कॉन्सिक्वेंसेस का मतलब कि इनके इफेक्ट्स, इनके प्रभाव। ठीक है, सो तकरीबन इनके प्रभाव सेम ही होते हैं, इसीलिए मैंने एक ही स्लाइड पे किया है। द मल्टी कॉलिनियरिटी, सिर्फ मल्टी कॉलिनियरिटी में थोड़ा फर्क रहेगा, ऑटो कोरिलेशन बाकियों के तो सेम ही रहेंगे। ओके, सो होता क्या है, आप हमें गोज मार्कव थ्योरम पढ़ेंगे, उस पर अलग क्लास लगाऊंगी मैं, that is BLUE, best linear unbiased estimates. ठीक है, दैट इज ब्लू, क्या फुल फॉर्म है इसकी, बेस्ट लीनियर अनबाइस्ड एस्टिमेट।
ठीक है। तो गोस मार्कव थ्योरम पर हम अलग से क्लास लगाएंगे। होता क्या है, जैसे जो आपकी हेटेरोस्डासिटी की प्रॉब्लम है, अगर एक सिंपल लीनियर रिग्रेशन मॉडल में ये आ जाए तो क्या होगा कि आपके जो ओ एल एस एस्टिमेट्स है ना, ओ एल एस एस्टिमेट्स जो हमने सिंपल लीनियर रिग्रेशन मॉडल में पढ़ते हैं, अल्फा एंड बीटा और O L S estimates, cap लगा दो इनको, अल्फा कैप। जब मैं कैप यूज़ कर रही हूँ that means मैं उनका सैंपल ले, ले रही हूँ। अगर मैं कैप नहीं यूज़ करी that means वो पॉपुलेशन। अच्छा एक और चीज़, if I am saying alpha and beta, जो आपके पॉपुलेशन के एस्टिमेट होते हैं ना, उनको हम पैरामीटर्स बोलते हैं, पॉपुलेशन पैरामीटर्स, ठीक है। If I am using alpha cap and beta cap, that means ये सैंपल के एस्टिमेट है। सैंपल के एस्टिमेट को हम बोलते हैं स्टेटिस्टिक, सैंपल स्टेटिस्टिक, ठीक है। द इम्पोर्टेंट टर्म्स, इसको इरेज कर रही हूँ। ओके, then O L S estimates जो हैं हमारे, वो एज यूजुअल ब्लू की प्रॉपर्टीज की तरह अनबायस्ड ही रहेंगे, लीनियर भी रहेंगे, बट क्या होगा कि उसका वेरिएंस बढ़ जाएगा। देखिए ध्यान से एक बात समझिएगा मेरी, जो आपके ओ एल एस एस्टिमेट्स की ब्लू प्रॉपर्टीज होती हैं ना, उसमें एक एफिशिएंसी वाली प्रॉपर्टी भी होती है। इसका डिटेल जैसे मैंने कहा अलग लेक्चर लगाऊंगी। एफिशिएंसी का मतलब होता है कि वेरिएंस का मिनिमम होना, अनबाइस्ड होना। एफिशिएंसी का मतलब होता है अनबाइस्ड होना एंड प्लस वेरिएंस का मिनिमम होना, वेरिएंस का मिनिमम होना। जितना वेरिएंस मिनिमम है ना एस्टिमेट का, उस उतना ही उसको एफिशिएंट माना जाता है। बट अब हेटेरोस्डासिटी में क्या होता है कि जो वेरिएंस है वो मिनिमम नहीं होता, वेरिएंस लार्ज हो जाता है। तो इस कारण जो हमारे ओ एल एस एस्टिमेट्स हैं वो क्या बन जाते हैं, इनएफिशिएंट बन जाते हैं, इनएफिशिएंट बन जाते हैं। सेम यही प्रॉब्लम ऑटो कोरिलेशन में होती है, सेम यही प्रॉब्लम इसमें भी ओ एल एस एस्टिमेट्स ठीक है अनबाइस्ड भी हैं, लीनियर भी हैं, बट इनएफिशिएंट बन जाते हैं। इनएफिशिएंट क्यों बनते हैं? क्योंकि वेरिएंस लार्ज होता है, लार्ज वेरिएंस। समझे इस बात को? अब जब आपका वेरिएंस लार्ज होगा तो याद रखिएगा टेस्ट ऑफ सिग्निफिकेंस जो हमारा होता है टी टेस्ट, that is जिसको आप कुछ ऐसे लिखते होते हो ना, beta cap minus beta over standard error, ऐसे करके लिखते हैं of beta cap. This is the formula of T test, याद रख लो। This is your sample statistic, this is your population parameter, this is the standard error of beta cap, ठीक है। अगर वेरिएंस लार्ज हो जाएगा, वेरिएंस लार्ज होने से मेरा जो ये स्टैंडर्ड एरर है ना, स्टैंडर्ड एरर, इसके रिजल्ट्स पर भी फर्क पड़ेगा, because standard error निकालने के लिए हम वेरिएंस यूज करते हैं। तो इससे जो आपका टेस्ट ऑफ सिग्निफिकेंस है वो इनवैलिड बन जाएगा। We always say कि टेस्ट ऑफ सिग्निफिकेंस हमारा इनवैलिड बन जाता है।
और जो कॉन्फिडेंस इंटरवल्स होते हैं, कॉन्फिडेंस इंटरवल्स वो भी मिसलीडिंग हो जाते हैं, मिसलीडिंग वेरिएंस के लार्ज होने की वजह से, क्योंकि जो कॉन्फिडेंस इंटरवल्स हैं उसमें भी हमारा स्टैंडर्ड एरर यूज होता है और स्टैंडर्ड एरर के लिए हमको वेरिएंस चाहिए होता है, ठीक है। तो वेरिएंस लार्ज होने का फर्क टी टेस्ट पर भी पड़ता है और कॉन्फिडेंस इंटरवल्स पर भी पड़ता है, ठीक है। So T test and confidence intervals misleading या यू कैन से इनसिग्निफिकेंट या यू कैन से इनवैलिड बन जाते हैं, ठीक है। अच्छा, अभी मैंने आपको मल्टी कॉलिनियरिटी का क्यों नहीं लिखाया, क्योंकि मल्टी कॉलिनियरिटी में ना हम दो केसेस पढ़ते हैं। The first one is perfect multicollinearity, that is R पूरी तरह से, चलो there is a perfect multicollinearity and the second one is imperfect multicollinearity. पूरी तरह से परफेक्ट मल्टीकोलिनियरिटी है, that is R one two is equal to zero लिख देती हूँ, एंड परफेक्ट पूरी तरह से मल्टीकोलिनियरिटी, ठीक है। सो परफेक्ट मल्टीकोलिनियरिटी अगर होगी ना, तो जैसे हमने यहाँ पे पढ़ा था कि ओएलएस एस्टिमेट्स ठीक है, अनबाइज्ड रहेंगे जैसे होने चाहिए, होने भी अनबाइज्ड चाहिए थे, अनबाइज्ड रहेंगे, बट वेरिएंस मिनिमम होना चाहिए था, बस वो लार्ज हो जाता है, है ना। तो इसमें भी आपके ओएलएस एस्टिमेट्स अनबाइज्ड रहेंगे एज यूजुअल जो होना चाहिए था, है ना। बट जो मल्टीकोलिनियरिटी में जब परफेक्ट मल्टीकोलिनियरिटी आ जाती है ना, तो आपके जो ओएलएस एस्टिमेट्स हैं अल्फा कैप बीटा कैप, ये क्या हो जाते हैं, ये इनडिटर्मिनेट हो जाते हैं। इनडिटर्मिनेट मतलब आप इसको डिटर्मिनेट ही नहीं कर सकते, ठीक है। और वेरिएंस जो है वो इनफाइनाइटली लार्ज बन जाता है, <coughs> मतलब एक तो होता है ना लार्ज, एक होता है इनफाइनाइट बन जाता है, बहुत ज्यादा लार्ज, दैट इज इनफाइनाइट, ठीक है। और अगर मल्टीकोलिनियरिटी परफेक्ट है तो ठीक है, ओएलएस एस्टिमेट्स आपके डिटर्मिनेट हैं, मतलब आप उसको डिटर्मिनेट कर सकते हैं, बट वेरिएंस इसमें भी लार्ज बनता है। वेरिएंस लार्ज तो होता है, इस केस में वेरिएंस इनफाइनाइट हो जाता था, इस केस में इनफाइनाइट तो नहीं है बट लार्ज है, ठीक है। So these are the differences of effects of perfect and imperfect multicollinearity, जिसको आप रिजल्ट्स भी बोल सकते हो, रिजल्ट्स भी बोल सकते हो, ठीक है।
अब अगर पूछा जाए इनके सोल्यूशंस, तो सोल्यूशंस में एक ही चीज़ है जो आपको एग्जाम में पूछी जाती है, that is generalised least square method. ध्यान से समझिएगा मेथड तो चलो ये मैं आपको किसी अलग क्लास में समझाऊंगी, आई एम जस्ट टेलिंग कि क्या होता है जो आपका ये असल में एक वेटेड लीस्ट स्क्वायर मेथड होता है, आप इसको वेटेड लीस्ट स्क्वायर मेथड भी बोल सकते हैं। जो आपकी हेटेरोस्डास्टिसिटी एंड ऑटो कोरिलेशन की प्रॉब्लम होती है, इनको, इनका सोल्यूशन, इनका सोल्यूशन ये है, that is G L S और you can say weighted least square. इस मेथड के थ्रू इन प्रॉब्लम्स को ठीक किया जा सकता है। बट द क्वेश्चन आस्क, जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि ये मेथड से कौन सी प्रॉब्लम्स को ठीक किया जाता है, इन दोनों को तो किया जाता है, बट जो मल्टी कॉलिनियरिटी की प्रॉब्लम होती है वो इस मेथड से सॉल्व नहीं होती है, जी एल एस या वेटेड लीस्ट स्क्वायर से। ठीक है, so this thing you have to keep in your mind. तो इसी के साथ मैं ये सेशन ख़त्म कर रही हूँ। होपफुली आपको पसंद आया होगा, अच्छा लगा होगा। अगली वाली क्लास में हम गोज मार्कव थ्योरम करे, करेंगे, जो अभी मैंने ब्लू प्रॉपर्टीज बताई थी आपको, ठीक है, वो नेक्स्ट क्लास में करेंगे। लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। Thank you very much for watching, take care, bye bye. Hello everyone, welcome to MS Study Guru. आज की इस वीडियो में हम ओ एल एस एस्टिमेटर्स की प्रॉपर्टीज़ करने वाले हैं, यानी कि गोज मार्कव थ्योरम करने वाले हैं। ठीक है, सो ये इकोनोमेट्रिक्स की सीरीज़ का अगला पार्ट है। इससे पहले मैं आपको दो टॉपिक्स करवा चुकी हूँ, simple linear regression model and multi collinearity, heteroscedasticity and auto correlation की प्रॉब्लम्स। ठीक है, सो ये UGC NET economics के लिए स्पेसिफिकली जो आपका सीरीज चल रहा है उसके लिए टारगेटेड है। सेट एग्जाम्स के लिए भी आप इसकी हेल्प ले सकते हैं। सो, अगर आप पहली बार आए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और इससे पहले वाली दो जो लेक्चर्स हो चुके हैं उनको भी आप ज़रूर देख लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में मेरी सारी डिटेल्स दी गई हैं, Telegram चैनल का लिंक, मेरे पूरे प्लस कोर्सेज की डिटेल्स और मेरी बुक का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। सो लेट्स सी, सबसे पहले मैं आपको ओ एल एस एस्टिमेटर्स की प्रॉपर्टीज़ बताने से पहले ओ एल एस का मतलब बताती हूँ कि रिग्रेशन में ओ एल एस होता क्या है। ओ एल एस की फुल फॉर्म है ऑर्डिनरी लीस्ट स्क्वायर। तो हमने सिंपल लीनियर रिग्रेशन मॉडल समझा था, तो उस सिंपल लीनियर रिग्रेशन मॉडल में हमने ये चीज़ पढ़ी थी कि हमको डिपेंडेंट वेरिएबल की वैल्यू को पता करना होता है on the behalf of the value of independent variable, है ना, जिसमें हमने ये मॉडल किया था y is equal to alpha plus beta x plus u, है ना, ऐसे करके एक मॉडल किया था। और ये डिपेंडेंट वेरिएबल की वैल्यू को प्रिडिक्ट करना on the behalf of independent variable. जो ओ एल एस एस्टिमेशन है ना, ये असल में एक मेथड है इस अल्फा एंड बीटा की वैल्यू को फाइंड करने का। बेसिकली हम ओ एल एस मेथड के थ्रू क्या फाइंड करते हैं, alpha cap and beta cap की वैल्यू। एक मिनट, यस, सो Finding alpha cap. तो मैंने आपको बताया था कि जब मैं कैप लगा देती हूँ तो यानी कि वो सैंपल के एस्टिमेट है, जिसको हम स्टैटिस्टिक, सैंपल स्टैटिस्टिक बोल देते हैं। तो alpha cap and beta cap की वैल्यू को फाइंड करना by way of least square, by way of least square. Least square क्या है, इसका ध्यान से मतलब समझिएगा। By way of least square, least square एक मेथड है जिसको हम ऐसा भी डिफाइन कर सकते हैं, minimising, minimising, minimising the sum of, minimising the sum of square, sum of square residuals. इसको हम कुछ ऐसे लिखते हैं, sigma E I square. E I का मतलब होता है द डिफरेंस बिटवीन वाई की जो वैल्यू हमने प्रिडिक्ट की है और जो वैल्यू उसकी हमने ऑब्जर्व की है। You can write it as, हाँ, तो this is equal to actual minus predicted values. मैं इसका कोई साइन लगा देती हूँ, नोट लगा देती हूँ। तो basically y naught that is predicted values of y and y this is the actual observed values of y. So basically E, sigma E I square का मतलब होता है कि जो मैंने वैल्यूज ऑब्जर्व की और जो प्रिडिक्ट की उनमें डिफरेंस का स्क्वायर, सम का स्क्वायर, ठीक है। बेसिकली जब हम y को प्रिडिक्ट करते हैं तो उसमें एरर्स आती हैं, है ना। सो, वही एरर्स को हमको मिनिमाइज करना होता है, ठीक है। Minimising the errors that are associated with the predictions of y. तो उन एरर्स को मिनिमाइज करने की यहाँ पे बात की गई है, यानी कि अल्फा एंड बीटा को मुझे एस्टिमेट करना है with the method of minimising these errors in predictions, minimising the sum of squares of errors. यहाँ पे ई जो है ये आपकी एरर टर्म जो है ना बेसिकली इसको रिप्रेजेंट कर रहा है, और that E is equal to Y minus Y naught मैंने यहाँ पे लिखा है actual minus predicted values of Y, ठीक है। जो एक्चुअल है और जो प्रिडिक्ट की गई है उनमें जो डिफरेंस है वो आपका एरर है, और उस, उस एरर का सम करके उसका मैंने स्क्वायर करके उसको मिनिमाइज करना है। समझ गए ना बात? सो, मतलब कि जो y की प्रिडिक्शंस में मेरे एरर्स एसोसिएटेड हैं उसको मिनिमाइज करके, उन एरर्स को मिनिमाइज करके मुझे अल्फा एंड बीटा की वैल्यू को पता करना है, ठीक है। मतलब समरी ये है, ओएलएस का मतलब ये है इन शॉर्ट। सो अब हम ओएलएस की प्रॉपर्टीज जो होती हैं ना आपकी, ओएलएस की प्रॉपर्टीज को हम ब्लू बोलते हैं, इट इज ब्लू, ठीक है। और इन्हीं ब्लू प्रॉपर्टीज, ओएलएस की इन्हीं ब्लू प्रॉपर्टीज को गोज मार्कव थ्योरम का नाम दिया गया है, क्योंकि ये प्रॉपर्टीज गोज एंड मार्कव ने दी हैं, ठीक है, गोज एंड मार्कव ने दी हैं। तो इनको अब देखिए, बी का मतलब क्या है यहाँ पे, बेस्ट, एल का मतलब क्या है यहाँ पे, linear, that means linearity of alpha cap and beta cap with respect to dependent variable y. जो हमने अभी मॉडल पीछे बनाया था ना, y is equal to alpha plus beta, alpha cap यानी कि ये जो आपके सैंपल के एस्टिमेट्स हैं इनकी linearity with respect to y, ये बात कर रहे हो linear. Then U for unbiased. Unbiased का क्या मतलब होता है? That is expected value of my sample statistic is equal to the value of the population parameter. Expected value का मतलब है मीन, यानी कि जो मैंने सैंपल के रिजल्ट्स निकाले हैं उनका एवरेज जो है वो मेरे पॉपुलेशन के पैरामीटर के, पॉपुलेशन के रिजल्ट के, इनके पॉपुलेशन के एस्टिमेट के बराबर हो। So expected value of beta cap is equal to beta. ये चीज़ अनबायसनेस को शो करती है कि कोई बायसडनेस नहीं है बिल्कुल भी मेरे रिजल्ट में, मेरा रिजल्ट पूरी तरह से अनबायस्ड है, यानी कि एवरेज मेरी सैंपल की वैल्यूज का इक्वल पॉपुलेशन की एस्टिमेट के इक्वल हो। Best linear unbiased. Okay, so best का यहाँ पे मतलब होता है, बेस्ट जो है दो चीज़ों से बनता है, मिनिमम, हाँ, मिनिमम वेरिएंस एंड एफिशिएंसी दो चीज़ों से बनती है। ई का मतलब वैसे तो एस्टिमेट होता है according to this terminology, but आप याद रखने के लिए ई का एफिशिएंसी कर लो, क्योंकि एफिशिएंसी भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है ओएलएस की। एफिशिएंसी में अगर एक एस्टिमेट अनबायस्ड है और उसका वेरिएंस भी मिनिमम है, वेरिएंस भी मिनिमम है, तो वो एफिशिएंट बन जाता है। ठीक है, that that means variance of alpha cap या beta cap it should be minimum, तो वो बेस्ट बनेगा। अगर वेरिएंस ज़्यादा है, ठीक है, जैसे हेट्रोस्डासिटी, ऑटो कोरिलेशन, मल्टीकोलिनियरिटी में हमने पढ़ा था ना, वेरिएंस ज़्यादा होता है तो वो एफिशिएंसी, ये जो बेस्ट वाली प्रॉपर्टी है ये उसका आ, उल्टा हो जाता है, इनके बेस्ट वाली प्रॉपर्टी सेटिस्फाई नहीं होती, इसका वायलेशन हो जाता है मीन टू से, है ना। सो, जो आपकी एफिशिएंसी वाली प्रॉपर्टी है उसमें अनबायसडनेस और मिनिमम वेरिएंस, अगर ये दो प्रॉपर्टीज है तभी वो एस्टिमेटर्स एफिशिएंट बनते हैं। इन दोनों में से अगर एक भी नहीं है तो वो एफिशिएंट एस्टिमेटर्स नहीं बनेंगे। ठीक है, these are the basic properties. ठीक है, वेरिएंस इज मिनिमम, आप ऐसा भी इसको समझ सकते हैं as compare to other estimates. तो उसका वेरिएंस पता कैसे चलेगा आपको कि उसका वेरिएंस मिनिमम है या नहीं है? ऐसे पता चलेगा कि अगर वेरिएंस स्मॉल है as compared with any other estimate, अगर उसका वेरिएंस स्मॉल है तो तब हम उसको मिनिमम वेरिएंस कहेंगे। सो ये आपकी ओएलएस की बेसिक प्रॉपर्टीज हैं। ठीक है।
सो, यही करवाना था आज के लेक्चर में हमको। होपफुली uh, आपको समझ में आया होगा सब कुछ। अगले वाले लेक्चर में ना हम identification problem, order conditions, rank and order conditions के बारे में समझेंगे, ठीक है। So thank you, take care, bye bye. Hello everyone, welcome to MS Study Guru. आज की इस वीडियो में हम आइडेंटिफिकेशन प्रॉब्लम के बारे में समझने वाले हैं। आइडेंटिफिकेशन प्रॉब्लम Econometrics का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जिससे अक्सर ये एग्जाम में आपको क्वेश्चंस पूछे जाते हैं रैंक कंडीशन, ऑर्डर कंडीशन के बारे में। तो आज हम इस टॉपिक को अच्छे से करेंगे ताकि इसमें से अगर आपको कोई भी क्वेश्चन आता है तो आप हंड्रेड परसेंट उसका करेक्ट आंसर देके आते हैं, ठीक है। पहली बार आए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। इससे पहले Econometrics के तीन सेशंस ले चुकी हूँ, आप पूरी प्लेलिस्ट में जाके बाकी के सेशंस भी देख सकते हैं और डिस्क्रिप्शन में मेरे सारे लिंक दिए गए हैं, Telegram चैनल का लिंक दिया गया, वहाँ पे आप मुझे ज्वाइन कर सकते हैं सभी इंपॉर्टेंट अपडेट्स एंड क्लासेस के शेड्यूल के लिए। इसके अलावा मेरी इकोनॉमिक्स की बेस्ट सेलिंग बुक का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया गया, पूरा कोर्स मेरा ज्वाइन कर सकते हैं आप अनअकैडमी प्लस पे, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, कोड भी दिया गया, ठीक है। सो लेट्स स्टार्ट। देखिए बात करते हैं आइडेंटिफिकेशन प्रॉब्लम की। आइडेंटिफिकेशन प्रॉब्लम, ये जो आइडेंटिफिकेशन की प्रॉब्लम है ना, एक चीज याद रखना, ये हमेशा किसी मॉडल की एस्टिमेशन से पहले सॉल्व होनी जरूरी है। Identification problem must be solved before, before estimation, before estimation of model. अब ये सॉल्व कैसे होती है आइडेंटिफिकेशन प्रॉब्लम? आइडेंटिफिकेशन प्रॉब्लम में दो चीजें होती हैं, ध्यान से समझिएगा। The first one is rank and the other is order condition. अगर ये दो कंडीशंस सेटिस्फाइड हो जाती हैं, यानी कि हमारा मॉडल आइडेंटिफाई है और हम उसकी एस्टिमेशन शुरू कर सकते हैं। अगर order condition and rank condition satisfy हो जाती हैं तो ये बताती हैं कि हमारा मॉडल आइडेंटिफाई है। अब ये जो रैंक कंडीशन है, this is and order condition, ये दो कंडीशंस हैं। अब ऑर्डर कंडीशन जो है ये नेसेसरी तो है, ठीक है, नेसेसरी तो है, बट ये सफिशिएंट नहीं है, ठीक है। रैंक के बाद एक ऑर्डर कंडीशन भी होती है, that is sufficient, मतलब कि आइडेंटिफिकेशन की प्रॉब्लम सिर्फ रैंक ऑर्डर कंडीशन से हल नहीं होगी, इसमें दो कंडीशंस चाहिए, order and rank condition. Order, आपको एग्जाम में क्वेश्चन आता है, order condition is necessary but not sufficient condition for identification, ऐसे करके तो आपको बताना होता है इनमें से कौन सी स्टेटमेंट राइट है, और एक ये स्टेटमेंट लिखी होती है, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है। रैंक कंडीशन जो है ये सुफिशिएंट बनाती है, रैंक कंडीशन सुफिशिएंट बनाती है। आइडेंटिफिकेशन की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमको दो कंडीशंस चाहिए, rank and order condition. Order condition is necessary but sufficient नहीं है।
for identification problem. Fine. अच्छा, तो अभी इसके बाद आगे देखिए, आपको एग्जाम में ना रैंक कंडीशन से कोई भी न्यूमेरिकल क्वेश्चन नहीं आता, सिर्फ ऑर्डर कंडीशन से ही आता है। So we will study here the order condition. अब हम ऑर्डर कंडीशन के बारे में समझते हैं। उसके लिए यहाँ पे मैं एक इक्वेशन लिख रही हूँ। ऑर्डर कंडीशन तब सेटिस्फाई होती है, देखिए, exactly identified, exactly identified, and if this is greater than g minus 1 then it is over identified. अगर मेरा मॉडल एग्जैक्ट आइडेंटिफाइड है या ओवर आइडेंटिफाइड है, दोनों से ऑर्डर कंडीशन आपकी सेटिस्फाई हो रही है, ठीक है। बट अगर k माइनस m लेस देन है g माइनस वन से, सो ये मेरा मॉडल अनआइडेंटिफाइड या जिसको हम बोलते हैं अंडर आइडेंटिफाइड है, ठीक है। तो इससे मेरी ऑर्डर कंडीशन सेटिस्फाई नहीं होती। ऑर्डर कंडीशन तभी सेटिस्फाई होगी जहाँ तो मेरा मॉडल चाहे एग्जैक्ट आइडेंटिफाइड है चाहे ओवर आइडेंटिफाइड, ठीक है। एग्जैक्टली आइडेंटिफाइड को हम जस्ट आइडेंटिफाइड भी बोलते हैं। अगर मेरा मॉडल अनआइडेंटिफाइड है तो ऑर्डर कंडीशन उसकी सेटिस्फाई नहीं है, ठीक है ना। ऑर्डर इस केस में मैं कहूँगी मेरा मॉडल आइडेंटिफाइड नहीं है, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे ना अब ये क्या होता है कि M G, let's understand these things. एक, अ, आपके पास साइमल्टेनियस इक्वेशन मॉडल है जिसमें के का मतलब है यहाँ पे नंबर ऑफ टोटल वेरिएबल्स, ठीक है। एम का मतलब है number of variables in that particular, जिस इक्वेशन को आपको आइडेंटिफाई करना है उस इक्वेशन में कितने वेरिएबल्स हैं, number of variables in that particular equation. और जो आपका जी है that is basically number of equations, और ये एग्जैक्ट इक्वल होता है नंबर ऑफ इंडिजिनस वेरिएबल्स के, यानी कि जो आपके डिपेंडेंट वेरिएबल्स हैं। आई विल, मैंने आपको पहले ही इंडिजिनस एक्सोजेनस सारा क्लियर किया हुआ। अब इसका हम सम सॉल्व करते हैं, ऐसे ये समझ में नहीं आएगा। Let's understand by an example. Alpha naught plus alpha one, here it is y2 plus alpha 2, here it is y3, then alpha 3, here it is x1, alpha 4, here it is x2, ठीक है, plus mu 1. Then y2 is equal to alpha naught plus alpha 1.
Y two plus alpha two Y three plus mu two. Y three is equal to alpha naught plus alpha one Y one plus alpha two Y two plus alpha three X three plus mu three. मान लीजिए this is your simultaneous equation model. Simultaneous equation model पर अलग से क्लास लगाऊंगी, ठीक है। सो, इस मॉडल में आपकी ऑर्डर कंडीशन सेटिस्फाई कब होगी, ऑर्डर कंडीशन कब सेटिस्फाई होगी, will be satisfied if k minus m is equal to g minus 1 और k minus m is greater than g minus 1। यही है। अब k क्या है इसमें, k क्या है, k का मतलब मैंने क्या बताया था, टोटल नंबर ऑफ वेरिएबल्स। तो कितने हैं total number of variables, count, variables count करने हैं, कॉन्स्टेंट्स नहीं। ये आपके कांस्टेंट हैं, इनको नहीं हम काउंट करेंगे। This is your variable, this is your variable. दो, तीन, चार, पाँच, पाँच रिपीटेड नहीं लेने मुझे, ये रिपीटेड है, पाँच अगेन रिपीटेड रिपीटेड, छः, टोटल मेरा जो के है दिस इज सिक्स। अब एम क्या लिया था मैंने, मान लो आपको फर्स्ट इक्वेशन के बारे में पता करना है, ठीक है, आपको फर्स्ट इक्वेशन की आइडेंटिफिकेशन पता करनी है, फर्स्ट इक्वेशन की। तो अब फर्स्ट इक्वेशन में कितने वेरिएबल्स हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, m is equal to five. और जी क्या आएगा, जी का मतलब मैंने बताया था नंबर ऑफ इक्वेशंस या नंबर ऑफ इंडिगनस, ये हैं इंडिगनस वेरिएबल्स, डिपेंडेंट वेरिएबल्स जो इस इक्वल टू के लेफ्ट हैंड साइड में है, ठीक है। तीन ही इंडिगनस वेरिएबल्स, तीन ही इक्वेशंस है, number of equations will be equal to number of endogenous variables, it will be three, ठीक है। अब इक्वेशन क्या है मेरी, k minus m g minus one, k minus m यानी कि six minus five, it will be three minus one, तो ये आपका वन इज लेस देन टू, यानी कि इक्वेशन क्या हुई आपकी, इक्वेशन विल बी अनआइडेंटिफाइड, यानी कि आपकी ऑर्डर कंडीशन यहाँ पे फुलफिल नहीं हो रही, सेटिस्फाइड नहीं हो गई, ठीक है। अब इस ऑर्डर कंडीशन को हम एक और ढंग से लिख सकते हैं, यू कैन राइट हेयर। अब एग्जाम में कई बार इस ये थेरेटिकल क्वेश्चन भी आ जाता है that the excluded variables from equation, excluded variables from equation must be equal to or greater than, equal to or greater than number of equations या नंबर ऑफ इक्वेशंस मतलब क्या बताया है, number of endogenous variables less than 1। This is your order condition in theoretical definition, according to definition. अब एग्जाम में अगर ये डेफिनेशन आ जाएगी, मैंने आपको डेफिनेशन बाद में कराई, पहले एग्जाम्पल समझाई, क्यों? क्योंकि डेफिनेशन आपको समझ में ही नहीं आनी थी अगर आप एग्जाम्पल ना समझते। अब ये वही चीज़ है जो मैंने आपको अभी बताई है। मैंने क्या बताया, K minus M should be equal to G minus M और K minus M should be greater than G, यही बताया, यही ऑर्डर कंडीशन बताई, यही डेफिनेशन है। ये एक्सक्लूडेड वेरिएबल्स हैं, के माइनस एम को हम एक्सक्लूडेड वेरिएबल्स बोलते हैं। These are excluded variables. क्यों, अभी बताती हूँ। Excluded variables should be equal to और ग्रेटर देन किससे, नंबर ऑफ इक्वेशंस या नंबर ऑफ इंडिजिनस वेरिएबल, यही है जी, लेस देन 1। हो गई ये सॉल्व। इसको एक्सक्लूडेड वेरिएबल्स क्यों बोलते हैं? मैंने फर्स्ट इक्वेशन को आइडेंटिफाई करना था। के माइनस एम मेरा क्या है, के माइनस एम का मतलब वो वेरिएबल्स जो इस पर्टिकुलर इक्वेशन में नहीं है बट मॉडल में है, यही मतलब था ना, क्योंकि के का मतलब था टोटल वेरिएबल्स और एम का मतलब था इस इक्वेशन में कितने वेरिएबल्स हैं। तो के माइनस एम क्या हुआ फिर, ऐसे वेरिएबल्स जो इस इक्वेशन में नहीं है पर मॉडल में है। 1 आया था आपका के माइनस एम, यानी कि 6 वेरिएबल्स मेरे पूरे टोटल मॉडल में थे और 5 वेरिएबल्स इसमें से, इसमें थे। तो के माइनस एम का मतलब क्या हो गया, excluded variables from that equation, मतलब इस इक्वेशन में जो वेरिएबल्स नहीं है पर दूसरी इक्वेशन में है, that is K minus M. ठीक है, देख लो एक बार स्लाइड अच्छे से, समझ में आ गया। सो दिस इज बेसिकली, इसी को हम ऑर्डर कंडीशन बोलते हैं। ठीक है, इसी के साथ आज का लेक्चर खत्म करती हूँ। होपफुली आपको अच्छा लगा होगा। सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक शेयर करिएगा। Thank you. Hello everyone, welcome to MS Study Guru. आज की इस वीडियो में इकोनॉमेट्रिक्स का अगला पार्ट करने वाले हैं। इसमें आज हम टाइप्स ऑफ एरर्स की बात करेंगे, level of significance and power of test की बात करेंगे। होपफुली आप ये इकोनॉमेट्रिक्स की सीरीज एंजॉय कर रहे हो। इसके 3-4 पार्ट्स पहले हो चुके हैं जिसमें काफ़ी इकोनॉमेट्रिक्स के टॉपिक्स हमने किए हैं। तो, अ, इसका पूरा प्लेलिस्ट भी बना हुआ है और वो प्लेलिस्ट मैंने Telegram पर भी शेयर किया था। किसी भी तरह के अपडेट के लिए आप Telegram को जरूर ज्वाइन कीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ पे आपको सभी क्लासेस के अपडेट्स आप मिल जाते हैं। और the other thing is description में मेरी बुक का लिंक और मेरी, अ, प्लस क्लासेस का लिंक भी आपको दिया हुआ है और अनअकैडमी की प्रोफाइल का लिंक भी दिया हुआ है, तो वहाँ से आप मेरी सभी क्लासेस को असेस कर सकते हैं।
So let's start the today session. मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि मैं इस चैनल पर आपको इकोनॉमेट्रिक्स से सारा करवा दूंगी। स्टेटिस्टिक्स मैंने दूसरे अनअकैडमी UGC NET वाले चैनल पर आपको करवा दिया और मैथमेटिकल इकोनॉमिक्स अभी वहाँ पे आपका चल रहा है, ठीक है। तो let's see, सबसे पहले बात करते हैं टाइप्स ऑफ एरर्स की। ये टॉपिक आपके दिमाग में पूरी तरह से क्लियर होना चाहिए क्योंकि इससे ना मोल्ड होके क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं, डायरेक्ट नहीं, मोल्ड करके क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। सो you must बड़े अच्छे से ये टॉपिक आपको क्लियर होना चाहिए। सो, दो तरह के एरर्स जो हैं वो होते हैं। The first one is type 1 and the other is type 2 error. Type 1 and type 2 error. So let's understand the difference between the two. जो आपका टाइप 1 एरर होता है ना, टाइप 1 एरर, ध्यान से समझिए, type 1 error when you say your hypothesis is true but over test rejected. Null hypothesis is true but over test rejected. मैं अभी आपको नल एंड अल्टरनेटिव का भी समझाती हूँ। Over test rejected. Type 2 error में क्या होगा? Null hypothesis is false but over test accepted. अब ये जो दो हिपोथेसिस है ना, ये दोनों एक दूसरे से बिल्कुल उल्टा चलते हैं। उल्टा कैसे? देखिए, अगर आपका नल हिपोथेसिस ट्रू है तो जाहिर सी बात है कि आपका अल्टरनेटिव हिपोथेसिस रिजेक्ट ही होगा या वो फॉल्स ही होगा। इसी तरह अगर मेरा नल हिपोथेसिस फॉल्स है या नल हिपोथेसिस रिजेक्ट हो रहा है तो जाहिर सी बात है कि हमारा अल्टरनेटिव हिपोथेसिस एक्सेप्ट ही होगा, यानी कि वो ट्रू ही होगा, ठीक है। बेसिकली हम नल हिपोथेसिस का प्रयोग तब, null hypothesis there is no difference, no difference, when I say there is no difference. Alternative hypothesis when I say yes difference exist, difference exist करता है। अब आप रिसर्च एप्टीट्यूड पेपर 1 में हम लोग पढ़ते हैं, मान लीजिए कोई नया एक्सपेरिमेंट, किसी साइंटिस्ट ने कोई नया एक्सपेरिमेंट किया, अब वो देखना चाहता है कि ये जो एक्सपेरिमेंट है क्या ये काम करता है लोगों पर या नहीं करता, ठीक है। तो वो नल हिपोथेसिस क्या लेगा? नल हिपोथेसिस लेगा, अब मान लीजिए दो ग्रुप्स हैं लोगों के, दो ग्रुप्स, मान लीजिए उसने किसी मेडिसिन की का एक्सपेरिमेंट किया, ठीक है, दो ग्रुप्स हैं पेशेंट्स के, एक ग्रुप को वो मेडिसिन देता है, दूसरे को वो मेडिसिन नहीं देता। तो उसका नल हिपोथेसिस आता है कि जो दोनों ग्रुप्स हैं पेशेंट्स के वो इक्वल हो, मतलब दोनों में कोई डिफरेंस आए ही ना। अगर ऐसा हुआ तो उसकी मेडिसिन काम नहीं की।
That means null hypothesis there is no difference, दोनों में कोई डिफरेंस नहीं आया ग्रुप्स में, दैट मीन्स उसकी मेडिसिन काम नहीं की। और अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस में होगा यस उसकी मेडिसिन काम कर गई, अगर वो जो जिस ग्रुप को उसने मेडिसिन दी है वो ग्रुप पहले से बेहतर हो गया, वो ग्रुप पहले से बेहतर हो गया, यानी कि उसका मेडिसिन काम कर गया। दैट्स वाई एक रिसर्चर का हमेशा एम होता है कि उसका अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस क्या हो, एक्सेप्ट हो। Alternative hypothesis should be accepted. एक रिसर्चर का एम होता है नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट करना। कौन चाहेगा कि मैंने जो एक्सपेरिमेंट किया उससे नो डिफरेंस वाली सिचुएशन बने, है ना। सो, uh, हमेशा आप भी पीएचडी में रिसर्च करोगे, the aim of the researcher always to reject the null hypothesis and accept the alternative hypothesis. समझे बात को? तो ये एक दूसरे के उल्टे चलते हैं। अगर मेरा नल हाइपोथेसिस रिजेक्ट हो रहा है, यानी कि there is no, there is difference, यानी कि फिर मेरा अल्टरनेटिव एक्सेप्ट होगा, है ना, ये चीज रहती है। अब अगर ध्यान से समझिए, इफ आई एम सेइंग कि मेरा null hypothesis, null hypothesis true है और मेरे टेस्ट ने उसे एक्सेप्ट कर लिया, तो यहाँ पे कोई एरर है? नो, कोई एरर नहीं है, ये करेक्ट डिसीजन है। इसी तरह अगर नल हाइपोथेसिस फॉल्स है और टेस्ट ने उसे, मेरे टेस्ट ने, यानी कि जो मैंने रिसर्च की, टेस्ट लगाया, उसमें नल हाइपोथेसिस रिजेक्ट ही हुआ, यानी कि this is also correct decision, यहाँ पे एरर नहीं है। एरर कहाँ पे आया है? अगर नल हाइपोथेसिस ट्रू, अब नल हाइपोथेसिस ट्रू होने का क्या मतलब है कि यहाँ पे अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस फॉल्स है, बट मेरे टेस्ट ने नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट प्रूव कर दिया, यानी कि अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट कर दिया। ठीक है, तो एग्जाम में ऐसे घुमा फिरा के पूछा जा सकता है कि अगर अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस फॉल्स है तो हमारे टेस्ट ने उसे एक्सेप्ट कर लिया अल्टरनेटिव को, तो कौन सा एरर है? वही है एरर वो। ठीक है, जहाँ पे नल हाइपोथेसिस के लिए ट्रू लफ्ज यूज हो रहा है, दैट मीन्स वहां पे अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस फॉल्स है। ठीक है, समझ गए बात को? So these are the type two errors basically, इसको अभी भूलना नहीं है। अब अगली चीज, द नेक्स्ट थिंग, आपको इसके बारे में पता होना चाहिए, two tailed test and one tailed test, ये क्या होते हैं? अब जैसे one tailed test, one tailed test मैं सिंपली लिख रही हूँ नल हाइपोथेसिस कि मेरे ये दोनों ग्रुप्स इक्वल हैं, और अल्टरनेटिव में अगर मैंने लिख दिया ये वाला ग्रुप पहले से बेहतर है इससे, है ना। दिस इज जब भी आपको एग्जाम में कोई क्वेश्चन है जिसमें मोर देन, ग्रेटर देन ऐसा लफ्ज यूज हो गया, यानी कि वो वन टेल्ड हिपोथेसिस है, उसकी टेल एक तरफ है। अब टू टेल्ड हिपोथेसिस होता है जिसमें ये ग्रेटर देन मोर देन वाला कुछ भी नहीं होता। अगर मैं इसको सिंपली ऐसे लिख रही हूँ, अल्टरनेटिव में मैंने लिख दिया नॉट इक्वल टू, मुझे ये दिया ही नहीं हुआ कि म्यू वन ज्यादा है म्यू टू ज्यादा, नहीं पता, I don't know, just इतना पता है दोनों इक्वल नहीं है। This is two tailed, two tailed hypothesis. जब मुझे कोई ग्रेटर देन मुझे स्टेटमेंट में दिया that the this this is less than this, this is more than this, है ना, तो वो वन टेल्ड होगा। समझ के बात? चलो अभी आगे देखिए level of significance and power of test के बारे में। Level of significance, level of significance का सिंपल डेफिनेशन, कॉम्प्लिकेटेड बनाने को जितना मर्जी बना लो, but the very simple definition is probability of happening type 1 error. Probability of happening type 1, एक चीज याद रखिएगा, टाइप 1 एरर को मैं अल्फा से डिनोट करती हूँ। किससे डिनोट करती हूँ? अल्फा से। सो टाइप 1 एरर होने की प्रोबेबिलिटी को लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस ही बोला जाता है। अक्सर ही जब हम हाइपोथेसिस के क्वेश्चंस करते हैं, लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस या तो 5% रखते हैं या तो 1% रखते हैं। 1% एरर टाइप 1 एरर के चांसेस हैं, 5% टाइप 1 एरर के चांसेस हैं। एक चीज और याद रखिएगा, अगर मैं लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस को 5% रख रही हूँ, यानी कि मेरे कॉन्फिडेंस इंटरवल्स 95% है, याद ऐसे रख सकते हैं, 5% टाइप 1 एरर होने की प्रोबेबिलिटी, यानी कि 95% देयर इज कॉन्फिडेंस कि मेरा रिजल्ट, मेरा जो सैंपल है वो पॉपुलेशन को ट्रूली रिप्रेजेंट कर रहा है विदाउट एनी एरर। इसी तरह अगर आपका लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस 1% है, यानी कि टाइप 1 एरर के चांसेस 1% है, तो आपका कॉन्फिडेंस इंटरवल जो है वो 99% होंगे। ठीक है, बेसिकली ये दो ही होते हैं लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस। अब मैं क्वेश्चंस भी आपको एंड में बताऊंगी किस तरह से पूछे जाते हैं। फिर आगे यहाँ पे कंसेप्ट आता है power of test. Power of test, power of test का मतलब समझिए। यहाँ पे पावर ऑफ टेस्ट का मतलब समझने के लिए एक चीज समझिएगा पहले। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा था ना, null hypothesis is false but over test accepted, this is beta, मतलब टाइप 2 एरर मेरा बीटा होता है और टाइप 1 एरर मेरा अल्फा होता है। ठीक है, ये टाइप 2 एरर ना ना होने की प्रोबेबिलिटी, टाइप 2 एरर ना होने के chances, that is power of test. जैसे लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस में हमने पढ़ा था टाइप 1 एरर होने के chances, that is level of significance. Power of test में क्या, टाइप 2 एरर ना होने के चांसेस। पावर ऑफ टेस्ट में हम हमारा एम है कि टाइप 2 एरर को मिनिमाइज करना है। क्या करना है? मिनिमाइज करना है। अगर मेरा टाइप 2 एरर है, null hypothesis is false but over test accepted, तो आपका पावर ऑफ टेस्ट क्या होगा? पावर ऑफ टेस्ट क्या होगा? पावर ऑफ टेस्ट होगा Null hypothesis is false but our test rejected. False था और मेरे टेस्ट ने उसे रिजेक्ट कर दिया। ये क्या हुआ? टाइप टू एरर ना होने की प्रोबेबिलिटी है ये, ठीक है। अगर उसको एक्सेप्ट कर लेते तो टाइप टू एरर हो रहा था, अगर फॉल्स को ही रिजेक्ट कर लिया यानी कि टाइप टू एरर नहीं हो रहा। तो this is power of test. Power of test, null hypothesis is false और रिजेक्ट कर दिया यानी कि टाइप टू एरर ना होने की प्रोबेबिलिटी, ठीक है। अब देखिए इसकी थोड़ी डेफिनेशन लिखिए। पावर ऑफ टेस्ट जो है ना उसको हम डिनोट करते हैं वन माइनस बीटा से। वन माइनस बीटा क्यों? क्योंकि बीटा मेरा क्या था, बीटा मेरा क्या था, टाइप टू एरर होने की प्रोबेबिलिटी। बीटा क्या था, probability of happening type two error. और मुझे क्या करना है, टाइप टू एरर होने की प्रोबेबिलिटी को मिनिमाइज करना है, तो वो वन माइनस बीटा बन जाएगा, उससे उल्टा, यानी कि I have to minimise beta. Beta यानी कि टाइप टू एरर को मिनिमाइज करना है और मैक्सिमाइज वन माइनस बीटा यानी कि टाइप टू एरर ना होने की प्रोबेबिलिटी को मैक्सिमाइज करना है। समझे इस बात को, ठीक है। सिंपल सी बात, हमारा एम होता है to fix the level of significance at alpha. Level of significance को अल्फा पे फिक्स करो, या alpha, alpha can be five percent और one percent, and maximise the one minus beta, यानी कि टाइप टू एरर ना होने की प्रोबेबिलिटी को। इसको याद रखने का सिंपल सा तरीका है पावर ऑफ टेस्ट। मेरे टेस्ट में कितनी पावर है कि वो टाइप टू एरर ना करे, ठीक है। लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस में टाइप वन एरर होने की प्रोबेबिलिटी है, पावर ऑफ टेस्ट में टाइप टू एरर को मिनिमाइज करने की प्रोबेबिलिटी है, ठीक है। तो दिस डिफरेंसेस ये रटे होने चाहिए आपको, ठीक है जी। तो, अ, हिपोथेसिस टेस्टिंग के नेक्स्ट लेक्चर में ना हम ये सारे टेस्ट पढ़ेंगे, अ, जो आपके small sample large sample test है, ठीक है। तो इस क्लास को यहीं पे ख़त्म करते हैं। अभी आपके कुछ सीरीज इसमें पड़ी हैं, जैसे साइमल्टेनियस इक्वेशंस हमको करना है, टाइम सीरीज हमको करना है, एंड देन हिपोथेसिस टेस्टिंग हमको करना है। ये तीन टॉपिक्स आपके इकोनोमेट्रिक्स के रह गए हैं, मतलब तीन से चार क्लासेस में आपका इकोनोमेट्रिक्स जो है वो डन हो जाएगा। तो इसका मैं पूरा एक मैराथन क्लास चलवा दूंगी, ठीक है जी। सो अच्छा लगा सेशन, लाइक शेयर जरूर करिएगा। Thank you. Hello everyone, welcome to MS Study Guru. आज की इस वीडियो में इकोनॉमेट्रिक्स की सीरीज का अगला टॉपिक हिपोथेसिस टेस्टिंग हम करने वाले हैं। तो आपको बता दूं कि ये इकोनॉमेट्रिक्स की सीरीज आपकी चल रही है पिछले दिनों से, जिसमें हम सारा econometrics UGC NET economics के लिए कंप्लीट करेंगे। आज इसमें हिपोथेसिस वाला टॉपिक पढ़ेंगे। अगर आपने पहली वाली वीडियोस नहीं देखी तो प्लेलिस्ट भी बनी हुई है इस चैनल पर, आप पिछली वाली वीडियोस भी जाकर जरूर देखिएगा, ठीक है। पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में मेरा Telegram का लिंक दे रखा है, मेरी बुक का लिंक दे रखा है और पूरे प्लस कोर्स का लिंक भी दे रखा है। Free classes अनअकैडमी की ऐप पर जो होती हैं उनका लिंक भी दे रखा है, तो आप पूरे कोर्स में भी मेरे एनरोल कर सकते हैं सब्सक्रिप्शन लेकर अनअकैडमी की, ठीक है, जहाँ पे आपको ए टू जेड सारे के सारे यूनिट्स मिलेंगे। कोड है मेरा सिमर टेन, डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है। So let's start hypothesis testing. मैंने आपको null hypothesis and alternative hypothesis का मीनिंग जो है वो लास्ट वाले लेक्चर में क्लियर किया था, ठीक है। तो आज हम हिपोथेसिस टेस्टिंग जो उसके टेस्ट होते हैं अलग अलग उनकी बात करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको कुछ parametric and non parametric test के बारे में बता देती हूँ। Parametric and non parametric, basically हम चार ही टेस्ट की यहाँ पे बात करेंगे। पैरामीट्रिक टेस्ट में आपका आ जाता है एफ टेस्ट, टी टेस्ट और जेड टेस्ट। नॉन पैरामीट्रिक में आपका आ जाता है काई स्क्वायर टेस्ट। और भी होते हैं non parametric test chi square के अलावा भी वैसे, बट हम यहाँ पे आज चार टेस्ट की बात करेंगे। तो जो आपका पैरामीट्रिक टेस्ट होता है ना, इस इसमें एजम्पशंस होती हैं। बेसिकली इसमें एजम्पशंस होती हैं नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन की, बेस्ड ऑन स्पेसिफिक एजम्पशंस, और वो specific assumption that is related to normal distribution. इसमें कोई स्पेसिफिक एजम्पशन नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन वाली नहीं होती। इसमें हम सेंट्रल टेंडेंसी का मेयर जो है वो मीन यूज करते हैं। नॉन पैरामीट्रिक में सेंट्रल टेंडेंसी का मेयर जो है वो मीडियन यूज होता है, ठीक है। So these are the basic differences between parametric and non parametric test. इसके अलावा एक और है, अगर आपका रेशियो एंड इंटरवल डाटा है, रेशियो वाला डाटा है या इंटरवल वाला डाटा है, तो उसके लिए हमारे पैरामीट्रिक टेस्ट होते हैं। अगर आपका डाटा ऑर्डिनल या नॉमिनल है, ये चार स्केल्स आपने रिसर्च एप्टीट्यूड में पढ़े होंगे, पेपर वन रिसर्च एप्टीट्यूड में चार स्केल्स होते हैं, है ना। तो आपका ऑर्डिनल एंड नॉमिनल के केस में नॉन पैरामीट्रिक लगता है। नॉन पैरामीट्रिक के कुछ और भी टाइप्स आपको यहाँ पे उनके नेम बता देती हूँ। एक इसमें विल्कोसन, अब स्पेलिंग का थोड़ा यहाँ पे देख लेना, Wilcoxon sign rank sum test. एक होता है क्रुस्कल वैली टेस्ट, ये नाम बता रही हूँ बाई चांस अगर पूछ लिए जाएं, वैसे क्वेश्चन इन चारों के अलावा और टेस्ट में से आते नहीं है, बाई चांस नाम पूछ लिए जाएं कि इनमें से कौन सा नॉन पैरामीट्रिक है तो आप पता लग पाए आपको। क्रुस्कल वैली टेस्ट, ठीक है। एंड, uh, एक मान विटनी यू टेस्ट भी होता है, मान विटनी यू टेस्ट, ये आपके नॉन पैरामीट्रिक टेस्ट में आते हैं। फाइन, ठीक है। चलो अब हम, अ, पढ़ते हैं इन, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं जेड टेस्ट से। तो इसके फीचर सारे पढ़ेंगे हम। जैसे जेड टेस्ट जो है बेसिकली इसको हम लार्ज सैंपल टेस्ट भी बोलते हैं। जब आपका सैंपल साइज 30 से ज़्यादा है तो आप जेड टेस्ट का इस्तेमाल करते हैं, तो हम जेड टेस्ट का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। और ये फिशर के द्वारा दिया गया, किसके द्वारा? फिशर के द्वारा दिया गया। अब जेड टेस्ट किस किस केस में यूज होता है, let's see. To test whether two means are different. आपके पास दो पॉपुलेशंस हैं, उन दो पॉपुलेशंस के मीन डिफरेंट हैं कि नहीं है, उसके लिए जेड टेस्ट यूज होता है। हिपोथेसिस कैसे सेट होता है? अगर डिफरेंस नहीं है नल हिपोथेसिस, डिफरेंस है तो अल्टरनेटिव हिपोथेसिस। इसके अलावा प्रपोर्शन एस्टिमेट करने के लिए भी हम जेड टेस्ट का इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा जेड टेस्ट का इस्तेमाल डिफरेंस ऑफ प्रपोर्शंस, कि प्रपोर्शंस में डिस, डिस, डिफरेंस है या नहीं है, to test difference in proportions. इसके अलावा एस्टिमेट मीन, यहाँ पे था ना दो मीन्स का डिफरेंट और डिफरेंस और मीन को एस्टिमेट करने के लिए भी, यानी कि प्रपोर्शन का estimate, difference in proportion, mean का एस्टिमेट, डिफरेंस इन मीन्स, चारों केसेस में आपका जेड टेस्ट का यूज होता है, ठीक है। और एक चीज यहाँ पे बड़ी इंपॉर्टेंट है जो याद रखिएगा, जब भी जेड टेस्ट की बात आएगी ना तो इसका एक बड़ा इंपॉर्टेंट फीचर है पॉपुलेशन का वेरिएंस, या you can say population का स्टैंडर्ड डेविएशन नोन होता है इस केस में। टी टेस्ट के केस में नोन नहीं होगा, इसलिए ये अजम्पशन बहुत इंपॉर्टेंट है। पॉपुलेशन का वेरिएंस या you can say population का स्टैंडर्ड डेविएशन नोन होता है। और जो जेड टेस्ट है आपका, ये प्योरली स्टैंडर्ड नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन के बेस पर, स्टैंडर्ड नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन के बेस पे होता है। और इसका एक फार्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, नोट डाउन कर लो। This is basically X bar यानी कि सैंपल का मीन Mu that is population का मीन, ये वाला जो सिग्मा है this is population standard deviation and n number of observation. ठीक है, याद करो मैंने आपको नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन में एक इसी तरह का फार्मूला करवाया था, वो कुछ ऐसे था फार्मूला, उसमें हम x ले रहे थे, x minus mean over sigma. ये आपको स्टेटिस्टिक्स में करवाया था, जो मैंने दूसरे चैनल पर स्टेटिस्टिक्स का कोर्स करवाया ना, उसमें आपको एक दो फार्मूले यहाँ पे याद रखने, एक फार्मूला ये वाला है, दिस इज एक्स माइनस, यहाँ पे एक्स है, ठीक है, और ये जो है स्टैंडर्ड नॉर्मल वेरिएट का फार्मूला, यहाँ पे x bar minus mu over sigma over under root n, दोनों फार्मूले अलग हैं। ठीक है, तो ये हिपोथेसिस टेस्टिंग का फार्मूला है, ये नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन के केस में यूज होता है। अच्छा, इसके अलावा ना जेड टेस्ट की क्रिटिकल वैल्यूज बड़ी इंपॉर्टेंट है, जेड टेस्ट की critical values very very important. तो मैंने आपको कल one tailed and two tailed test के बारे में समझाया था और ये भी बताया था दो ही सिग्निफिकेंस लेवल होते हैं, या तो पाँच परसेंट है या तो एक परसेंट है। ठीक है, one tailed and two tailed, तो ये वैल्यूज याद रखना, एग्जाम में डायरेक्ट पूछी जाती हैं। पाँच परसेंट लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस अगर आपका है टू टेल्ड टेस्ट के लिए जेड वैल्यू 1.96 बनती है, और अगर एक परसेंट लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस है टू टेल्ड टेस्ट के लिए तो the value is 2.58। Five percent level of significance one tailed test के लिए the value is 1.6745 and अगर one percent significance level one percent test के लिए 2.33, ये 645 कर लो। ठीक है, अब एग्जाम में क्वेश्चन मान लो आपको पूछा गया कि बताइए कॉन्फिडेंस इंटरवल 95% है तो आपका टू टेल्ड टेस्ट पर जो जेड वैल्यू है वो कितनी बनेगी, ऐसे करके क्वेश्चन आ जाए तो 95 कॉन्फिडेंस इंटरवल्स का मतलब कि आपका लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस 5% है तो वैल्यू आएगी 1.96। इस तरह से घुमा के पूछ लिए जाते हैं, तो इस वैल्यूज़ को, इन वैल्यूज़ को याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, आगे हम चलते हैं टी टेस्ट की तरफ। टी टेस्ट जिसको हम स्मॉल सैंपल टेस्ट भी बोलते हैं। ठीक है, जब आपका सैंपल साइज मतलब एन जो है वो 30 से कम है तो आपका टी टेस्ट यूज होता है। विलियम गॉसेट के द्वारा ये टेस्ट दिया गया है, विलियम गोसेट के द्वारा ये टेस्ट दिया गया है। ठीक है, अब इसके जो केस है ना वो जेड टेस्ट से उल्टे हैं। जैसे जेड टेस्ट में हमने पढ़ा था ना आपको पॉपुलेशन वेरिएंस नोन होता है, इसमें होता है अगर आपका पॉपुलेशन वेरिएंस या you can say population standard deviation unknown होना तो टी टेस्ट यूज होता है। जो मैंने फार्मूला जेड का किया था वही सेम फार्मूला इसके केस में। देखिए इसमें मैं क्या कर रही हूँ, सैंपल का मीन एंड पॉपुलेशन का मीन, उसमें डिफरेंस चेक कर रही हूँ। ये फार्मूला किसका है, if you have to check the difference in Population sample mean and population mean, है ना, उस केस का ये फार्मूला है। और बेसिकली इसी फार्मूले से न्यूमेरिकल आएगा, कोई बहुत और भी फार्मूले हैं but this formula is important for your exam. इसी फार्मूले से न्यूमेरिकल आएगा अगर आएगा तो, ठीक है। सो, ये वाला फार्मूला सेम टी टेस्ट में भी यूज होता है, बट टी टेस्ट में इसका क्या फर्क पड़ता है, यहाँ पे मैंने लिया था पॉपुलेशन का स्टैंडर्ड डेविएशन। मैंने आपको बताया टी टेस्ट में मुझे पॉपुलेशन का स्टैंडर्ड डेविएशन नहीं पता, तो टी टेस्ट में ये फार्मूला फिर क्या बन जाएगा, यहाँ पे स्मॉल एस आ जाएगा। Small S is basically sample का स्टैंडर्ड डेविएशन, ये फर्क पड़ेगा, समझ गए, ठीक है। और टी टेस्ट आपका सिग्निफिकेंस यूज कहाँ कहाँ पे होता है, to test significance of regression coefficients, significance regression coefficients का सिग्निफिकेंस फाइंड करने के लिए आपका टी टेस्ट यूज होता है। इसके अलावा जो आपका जेड टेस्ट यूज होता था ना मीन को एस्टिमेट करने के लिए, प्रपोर्शन के लिए यूज नहीं होता, याद रखिएगा टी टेस्ट, या डिफरेंस इन मीन्स के लिए। यहाँ पे पढ़ा था जेड टेस्ट में estimate mean, difference in means, इन दोनों के लिए टी टेस्ट, बट प्रपोर्शन के लिए सिर्फ जेड टेस्ट यूज होगा, प्रपोर्शन के लिए आपका टी टेस्ट नहीं यूज होता। Mean and difference in means के लिए ये जरूर होता है। और यहाँ पे डिफरेंस इन मीन्स ना टी टेस्ट में हम दो तरह के अलग अलग सैंपल्स का देख सकते हैं, independent samples and dependent samples. जैसे अगर मैं कहूँ marks before coaching and marks after coaching, dependent samples है, पेयर्ड ऑब्जर्वेशंस है, उस केस में भी मीन का डिफरेंस देखना और जो वैल्यूज एक्स एंड वाई की बिल्कुल आपस में रिलेट ही नहीं करती, उस केस में भी डिफरेंस इन मीन्स देखना। दोनों केस में डिफरेंस इन मीन्स के लिए आपका टी टेस्ट यूज हो सकता है। टी टेस्ट में बेसिक डिग्री ऑफ फ्रीडम आपकी एन माइनस वन रहती है, ठीक है जी। आगे आता है आपका F test, that is variance ratio test. F test variance ratio test भी इसको बोलते हैं, और ये भी फिशर ने दिया। इसकी सबसे इंपॉर्टेंट जो तो आँखें बंद करके भी कोई मतलब याद कर लो इसको, बस नींद में भी होगे ना अगर आप, कोई ये प्रॉपर्टी आपको एफ टेस्ट की पूछ ले तो आपको पता होनी चाहिए, ठीक है, क्योंकि it is very very important to test overall significance of regression, overall significance of regression. Exam में ये क्वेश्चन फ्रिक्वेंटली रिपीटेड क्वेश्चन में से एक है। ओवरऑल सिग्निफिकेंस ऑफ रिग्रेशन को टेस्ट करने के लिए कौन सा टेस्ट लगता है, दिस इज एफ टेस्ट, ठीक है। इसके अलावा पॉपुलेशन वेरिएंस के लिए एफ टेस्ट यूज होता है। बेसिकली नाम ही इसका वेरिएंस रेशियो टेस्ट है, नाम से पता लग रहा है वेरिएंस के लिए तो यूज होगा ही ये होगा, है ना। इसके अलावा adjusted coefficient of multiple determination. अब मैंने आपको रिग्रेशन एंड कोरिलेशन स्टैट्स वाले कोर्स में करवाया, जो दूसरे चैनल पर मैंने करवाया था, उसमें मैंने आपको कोफिशिएंट ऑफ डिटर्मिनेशन के बारे में बताया था, that is R square. Adjusted coefficient of determination होता है आर डैश स्क्वायर, जिस आर स्क्वायर को अगर मैं डिग्रीज ऑफ फ्रीडम से एडजस्ट कर दूं तो वो आर डैश स्क्वायर बन जाता है। बेसिक सी डेफिनेशन वो देखिएगा, उस वाले कोरिलेशन वाले लेक्चर में मैंने आपको आर स्क्वायर का मीनिंग समझाया, डिटेल में समझाया हुआ है, ठीक है। कितने परसेंट वेरिएशंस मेरे डिपेंडेंट वेरिएबल में एक्सप्लेन की जा रही हैं इंडिपेंडेंट वेरिएबल के द्वारा, that is R square. R square में मैं डिग्रीज ऑफ फ्रीडम ऐड कर दूं तो वो आर डैश स्क्वायर बन जाता है, एडजस्टेड कोफिशिएंट ऑफ डिटर्मिनेशन, ठीक है। इसके बाद आपका आता है काई स्क्वायर टेस्ट। तो जैसे मैंने बता दिया काई स्क्वायर टेस्ट आपका नॉन पैरामीट्रिक में आता है, दिया किसके द्वारा गया है, कार्ल पियर्सन। इसमें कुछ फीचर्स हैं जो डायरेक्ट ही पूछे जाते हैं, जैसे कि to test goodness of fit, goodness of fit, goodness of fit हम आर स्क्वायर को ही बोलते हैं, ठीक है, उसके लिए भी काई स्क्वायर टेस्ट यूज होता है। And to test association between attributes, association यानी कि रिलेशनशिप, एट्रीब्यूट्स में एसोसिएशन टेस्ट करने के लिए भी हम काई स्क्वायर टेस्ट का यूज करते हैं। इसके अलावा काई स्क्वायर टेस्ट में ना एक कंटिजेंसी टेबल गिवन होता है, वो तो जब हम काई स्क्वायर के आपको सम नहीं आते काई स्क्वायर के एग्जाम में, ठीक है, क्योंकि सम तो बड़े लेंथी होते हैं, एग्जाम में थोड़ी ना पूछ लेंगे, मैचिंग में पूछ लेते हैं। कंटिजेंसी टेबल आ जाए किससे मैच करोगे, काई स्क्वायर टेस्ट से मैच करोगे। काई स्क्वायर टेस्ट, हम एक कंटिजेंसी टेबल होता है जिसमें हमारी, जिससे हम expected and observed values calculate करते हैं। बेसिकली एक फार्मूला होता है काई स्क्वायर का, that is sigma observed minus expected value का स्क्वायर, कुछ याद है ऐसा करके एक फार्मूला होता है, आपने कभी ना कभी मास्टर्स में पढ़ा होगा, but you don't require to remember that formula, क्योंकि ये फार्मूला वाला जो क्वेश्चन होता है ना बहुत लंबा होता है, आपका एग्जाम ऑब्जेक्टिव है, ठीक है, इतने लंबे क्वेश्चंस नहीं आते। बस इतना याद रख लेना कि कंटिजेंसी टेबल एक दिया होता है आपको, वो उसमें जब कंटिजेंसी टेबल दिया होता है तो हम कौन सा टेस्ट यूज़ करते हैं, हम काई स्क्वायर टेस्ट यूज़ करते हैं कंटिजेंसी टेबल अगर आपको दिया हो तो, ठीक है। तो दैट्स वाई कंटिजेंसी टेबल आ जाए तो उसको काई स्क्वायर टेस्ट से आपको मैच करना है, ठीक है।
चलो मैं इसका एक आपको बेसिक सा सम करवा देती हूँ। सम ये वैसे मेरी बुक के पेज नंबर 140 पर ये एग्जांपल दी हुई है, you can do it self. मेरी बुक सबके पास आई थिंक है, पेज नंबर 140 पर ये देखिए, the example is given in my book page number 140। ये सेम एग्जाम्पल एक ज़रूर करके जाना। अ, अगर आपको हाइपोथेसिस से कोई न्यूमेरिकल क्वेश्चन आ सकता है तो इसी तरह का आ सकता है, इससे अलावा मतलब कोई क्वेश्चन आपको इस पर्टिकुलर मेथड के अलावा हाइपोथेसिस से नहीं बनता, या फिर इससे बनता है। ये जो मैंने आपको नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का फार्मूला करवाया था इससे बन सकता है, या फिर ये फार्मूला वाला क्वेश्चन इसमें दिया हुआ है, इससे ब-, इन दोनों फार्मूले ये दो ही करवाए हैं आपको, ये दो फार्मूले आपको हाइपोथेसिस में याद रखने हैं, ठीक है। सो इस लेक्चर को मैं ख़त्म कर रही हूँ, अगली क्लास में हम logit, probit and Tobit model करेंगे, ठीक है। फाइन, ओके, लाइक शेयर जरूर करिएगा। थैंक हेलो एवरीवन, जी हाँ। सो आज की इस वीडियो में लॉजिट, प्रॉबिट, टॉबिट मॉडल करने वाले हैं। इकोनोमेट्रिक्स की जो सीरीज आपकी चल रही है उसका ही ये नेक्स्ट क्लास है। सो, इससे पहले मैं सारे इकोनोमेट्रिक्स के और लेक्चर्स करवा चुकी हूँ, उसकी प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप जाकर देख सकते हैं। और इसके बाद आपका एक और लेक्चर रह गया simultaneous equations and recursive model, ठीक है। इसके बाद पूरा इसका मैराथन मैं चलवा दूंगी। तो UGC NET economics के लिए इतनी इकोनोमेट्रिक्स आप कर लीजिए, आपके मैक्सिमम क्वेश्चंस ठीक हो जाएंगे। मेरी सभी क्लासेस ज्वाइन करने के लिए, मेरे पूरा पूरा कोर्स ज्वाइन करने के लिए डिस्क्रिप्शन में आपको सभी डिटेल्स दी गई हैं, Telegram चैनल का लिंक दिया गया है, मेरी बुक्स का लिंक दिया गया है, अनअकैडमी की प्रोफाइल दी गई है, मेरा रेफरल कोड सिमर टेन है किसी भी तरह की अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन लेने के लिए, ठीक है जी। So let's start from the session. Discrete choice models. तो आपका जो सिलेबस है उसमें इस टॉपिक का नाम डिस्क्रीट चॉइस मॉडल्स है, डायरेक्टली कहीं लॉजिट, प्रॉबिट, टॉबिट नहीं है। सो डिस्क्रीट चॉइस मॉडल्स में बेसिकली क्या होता है, आपका डिपेंडेंट डमी वेरिएबल होता है। इस चीज़ को कंसीडर करिएगा। डमी वेरिएबल्स क्या होते हैं, जिनकी वैल्यूज हम जीरो एंड वन की फॉर्म में डिपिक्ट कर सकते हैं, ठीक है। अ, जैसे कि मान लो आप पीएचडी करोगे, आप रिसर्च में जाओगे, तो कुछ ऐसे वेरिएबल्स हैं जिनको आप क्वांटिटी की फॉर्म में मेजर कर ही नहीं सकते। जैसे कि, अ, कास्ट, किसी की कास्ट है ना, अ, जैसे कि you can say किसी का जेंडर है ना, इन चीज़ों को आप क्वांटिटी की फॉर्म में मेजर नहीं कर सकते, इनको आप जीरो एंड वन की फॉर्म में लोगे, इनके डमी वेरिएबल, अ, कंसीडर करोगे। जैसे किसी पर्सन की कास्ट अगर जनरल है तो वन, अगर जनरल के अलावा कोई और है तो ज़ीरो, है ना, ये चीज़। और, अ, इसी तरह जैसे, अ, आपका जेंडर है मेल फीमेल जीरो एंड वन, तो कुछ ऐसे वेरिएबल्स होते हैं जिनको आप क्वांटिटेटिव, क्वांटिटेटिव वेरिएबल कंसीडर नहीं कर सकते, उनको आप डमी वेरिएबल कंसीडर करोगे। इससे पहले आपने डमी वेरिएबल पढ़े होंगे as a independent variable, but जो आपके डिस्क्रीट चॉइस मॉडल्स होते हैं इनमें डमी वेरिएबल्स डिपेंडेंट वेरिएबल्स होते हैं, ठीक है, डिपेंडेंट वेरिएबल्स।
ओके, सो देखिए डिस्क्री अब यहाँ पे एक एग्जांपल दी हुई है, जैसे the choice of which which car a person buys is statistically related to person income and age as well as to price, fuel efficiency. अब एक बंदा जो है वो कौन सी कार लेगा, ये एक क्वालिटेटिव रिस्पॉन्स है, इसको आप क्वांटिटी की फॉर्म में मेजर नहीं कर सकते। कौन सी कार लेगा, ये चीज़ बहुत चीज़ों पे डिपेंड करती है, उस पर्सन की इनकम क्या है, उसकी एज क्या है, कार का प्राइस क्या है, इन सब चीज़ों पे डिपेंड करती है। तो बेसिकली उस पर्सन की कार लेने की चॉइस जो है यहाँ पे एक डमी डिपेंडेंट वेरिएबल है। बात समझ गए ना, it is a dummy dependent, और ये चीज़ डिपेंड किस पर कर रही है, इन सब चीज़ों पर डिपेंड कर रही है, पर्सन, इनकम, एज, ये चीज़। कंसेप्ट क्लियर हुआ? So dummy discrete choice models में हम तीन मॉडल्स पढ़ेंगे, लॉजिट, प्रॉबिट एंड टॉबिट। ठीक है, आपको लॉजिट मॉडल से इस बार क्वेश्चन आया था, तो <clears throat> बेसिकली वही डमी डिपेंडेंट वेरिएबल मॉडल जो मैंने अभी समझाया। यहाँ पे जो आपका सबसे पहले लॉजिट मॉडल है, ये लॉजिस्टिक डिस्ट्रीब्यूशन को फॉलो करता है। किसको? लॉजिस्टिक डिस्ट्रीब्यूशन को। ये यहाँ पे देखिए, ये अब बहुत इंपॉर्टेंट इक्वेशन है लॉजिट की जो आपको याद रखनी है। एल आई का यहाँ पे मतलब लॉजिट है, पी आई का मतलब है probability of happening an event, probability of कि उस इवेंट के हैपन होने के प्रोबेबिलिटी कितनी है, जैसे कि adoption of a technology etcetera. One minus P I यानी कि probability of not happening that event, उस इवेंट के नॉट हैपनिंग की प्रोबेबिलिटी। ठीक है, अब ध्यान से ये बात समझ लीजिए, जो प्रोबेबिलिटी है उसकी वैल्यू जीरो टू वन के बीच में लाई करेगी और लॉजिट की वैल्यू आपकी माइनस इन्फिनिटी टू इन्फिनिटी में लाई करेगी। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, you must remember this thing. Logit की value minus infinity to infinity and P probability की वैल्यू जीरो एंड वन, यही चीज जो लिखी हुई है। ठीक है, जो आपका प्रॉबिट मॉडल होता है ये लॉग नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन को फॉलो करता है। जैसे हमने पढ़ा ना, लॉजिट लॉजिस्टिक डिस्ट्रीब्यूशन को फॉलो करता है, प्रॉबिट आपका लॉग नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन को फॉलो करता है, इसीलिए इसको नॉर्मिट मॉडल भी बोलते हैं। जैसे वही चीज डिपेंडेंट वेरिएबल जो है वो डमी है, यानी कि वो दो ही वैल्यूज ले सकता है, जीरो या वन, मैरिड और नॉट मैरिड, समझ गए। आपका फिर आता है टॉबिट मॉडल। अब ध्यान से समझिएगा इसको, ये जो टॉबिट मॉडल है ना, मैंने आपको प्रॉबिट एंड लॉजिट में फर्क समझा दिया, डिस्ट्रीब्यूशन का फर्क है मेन। प्रॉबिट जो आपका टॉबिट मॉडल है ये प्रॉबिट की ही एक्सटेंशन है, ये एक खास केस में यूज होता है, उस केस का या, याद रखिएगा उस केस को। It is used when a sample in which information on the regressant is available only for some observations. ये तब यूज होता है जब आपको कोई ऐसी इंफॉर्मेशन इकट्ठी करनी है जिसमें कुछ ऑब्जर्वेशंस के लिए तो वो इंफॉर्मेशन अवेलेबल है बट कुछ ऑब्जर्वेशंस के लिए अवेलेबल नहीं है। इंफॉर्मेशन ऑन रिग्रेसेंट, रिग्रेसेंट का मतलब होता है डमी वेरिएबल।
यानी कि कुछ केसेस, कुछ रिस्पोंडेंट्स के पास तो उस पर्टिकुलर डमी वेरिएबल की जानकारी है, बट कुछ रिस्पोंडेंट्स के पास उसकी जानकारी नहीं है। अगर आप इन मॉडल्स की थोड़ा सा ओवरव्यू ले लोगे ना मेरे से, जैसे मैं अभी दे रही हूँ, आगे जाके आप रिसर्च करोगे बहुत हेल्पफुल रहेंगे, बिकॉज आपकी रिसर्च के एनालिसिस में लॉजिट प्रॉबिट और टॉबिट मॉडल का यूज हो, होता है। काफ़ी सारी रिसर्चेज में, सोशल साइंसेज में बेसिकली इसका यूज होता है। ठीक है, तो बेसिक आइडिया आप क्लियर कर लोगे तो आपके लिए आगे जाके बहुत हेल्पफुल रहेगा, not only for NET exam but also for PhD. Okay, so Tobit model के जो सैंपल्स, ऐसे सैंपल्स जैसे मैंने बताया, ऐसे सैंपल्स जिनकी डिपेंडेंट वेरिएबल पर कुछ ऑब्जर्वेशंस के लिए डाटा अवेलेबल है, कुछ ऑब्जर्वेशंस के लिए नहीं है, इस तरह के सैंपल्स को हम सेंसर्ड सैंपल्स बोलते हैं। मैं अभी इसकी एग्जांपल भी दूंगी, सेंसर्ड सैंपल। इसीलिए हम टॉबिट मॉडल को सेंसर्ड मॉडल या limited dependent variable regression model, limited dependent variable regression model क्यों? क्योंकि डिपेंडेंट वेरिएबल की कुछ ऑब्जर्वेशंस की वैल्यू मेरे पास नहीं है। ठीक है, अब एग्जाम्पल देखिए। Suppose we have a set of consumers and we are interested in finding amount of money a person spends on a house in relation to other socio economic variables. मान लो कि आपका, आपको कुछ भी ऐसा रिसर्च करना है कि वो जो कंज्यूमर है, कंज्यूमर्स जो हैं वो कितना पैसा अपने घर खरीदने पर लगाएंगे एज कंपेयर टू दूसरे चीज़ों पर लगाने, दूसरे वेरिएबल्स पर लगाने की बजाय कितना पैसा वो अपने घर पर लगाना चाहते हैं, इस चीज़ पर आपको स्टडी करनी है। अब अगर मान लो कुछ ऐसे कंज्यूमर है जो अपना घर खरीदना ही नहीं चाहते, consumers do not purchase house, तो हमको फिर उनके हाउसिंग एक्सपेंडिचर का डाटा मिल ही नहीं पाएगा। होगी ना वही चीज कि कुछ रिस्पोंडेंट्स का डाटा यहाँ पे मिसिंग है डिपेंडेंट वेरिएबल का। ये डिपेंडेंट वेरिएबल क्यों है? क्योंकि हाउस खरीदने की प्रोबेबिलिटी बहुत सारी चीजों पे डिपेंड करती है, है ना, कि वो बंदे की इनकम क्या है या उसका लाइफस्टाइल कैसा है, बहुत चीज़ों पे। दैट्स वाई हाउस खरीदने की probability is a dependent variable. और मेरे पास कुछ जो ऑब्जर्वेशंस है, यानी कि कुछ रिस्पोंडेंट्स जो हैं उनका, उनकी इंफॉर्मेशन इस डिपेंडेंट वेरिएबल पर है ही नहीं। जो लोग घर खरीदना ही नहीं चाहते उनका घर पर एक्सपेंडिचर मैं पता ही नहीं कर पाऊंगी। सो इन केसेस में आपका टॉबिट मॉडल जो है ये यूज होता है। समझ गए बात को? तो ये डिफरेंसेस, ये बेसिक डिफरेंसेस हैं आपके आ, इन तीनों। और इसके अलावा जो एक जो ना एक और डिफरेंस होता है logit and probit. Logit and probit में मैंने आपको एक डिफरेंस तो ये बताया ना, लॉग नॉर्मल है और वो लॉजिस्टिक है। एक डिफरेंस और होता है, जो आपका लॉजिस्टिक मॉडल होता है ना, उसका जो कम्युलेटिव प्रोबेबिलिटी कर्व बनता है ना, वो थोड़ा फ्लैटर बनता है।
एक मिनट, कमुलेटिव प्रोबेबिलिटी कर्व थोड़ा फ्लैटर बनता है, बट जो आपका ये लॉजिट का लिख देती हूँ, this is cumulative probability curve, cumulative probability curve, और यहाँ पे एक्स ऑब्जर्वेशन है, ये थोड़ा फ्लैटर बनता है। जो प्रॉबिट मॉडल का आपका होता है वो थोड़ा खड़ा खड़ा सा, मतलब स्टीपर बनता है, ठीक है। तो यानी कि लॉजिट मॉडल का जो कमुलेटिव प्रोबेबिलिटी कर्व होता है वो फ्लैटर होता है as compare to probit model, एक ये भी डिफरेंस होता है। तो I think तीनों मॉडल्स का बेसिक आइडिया आपको क्लियर हो गया। अब नेट के एग्जाम में ये कुछ क्वेश्चंस थे, देखिए ऐसे आराम से अब सॉल्व हो जाएंगे, आपसे मैचिंग करना है। जैसे इन्होंने मैचिंग में पूछ लिया था कि जो सेंसर्ड रिग्रेशन मॉडल है किसको बोलते हैं, टॉबिट मॉडल को बोलते हैं, है ना। नॉर्मिट मॉडल किसको बोलते हैं, प्रॉबिट मॉडल को बोलते हैं। अब हो गया ना ये मैच आराम से ये वाला। इसी तरह वो कहते हैं in logit model as the odds decreases from 1 to 0 the logit becomes negative. Uh, odds मतलब जो आपके पीआई हमने लिए थे, वो कहता है कि अगर वो डिक्रीज होता है फ्रॉम 1 टू 0 तो लॉजिट जो है वो क्या बनेगा, लॉजिट आपका नेगेटिव बनेगा, क्योंकि ये देखिए that is 1 to 0 ये है ना। अब ये आपका जो पीआई है ये डिक्रीज हो रहा है। जैसे मान लो, अ, एक एग्जांपल यहाँ पे मैंने किया, हाँ that is, uh, P is 0 to 1, ध्यान से समझो 0 टू 1, और लॉजिट जो है आपका वो माइनस इन्फिनिटी टू इन्फिनिटी जा रहा है। अगर मैं कहूँ कि ये जो आपकी ओड्स है यानी कि जो पी है ये 1 टू 0 जा रही है, 1 टू 0 जा रही है, तो फिर you can say कि your logit becomes infinity to minus infinity. वही चीज़ उसने क्वेश्चन में पूछी कि अगर आपका ऑड्स जो है वो 1 टू 0 जाएंगे तो लॉजिट की वैल्यू किस में जाएगी, माइनस में जाएगी, ठीक है। यही से क्वेश्चन निकल रहा था वो भी, तो ये क्वेश्चंस आपको आए थे, ठीक है। अब देखिए अगर p की वैल्यू 0 टू 1 है तो लॉजिट की value minus infinity to infinity होगी, ये पढ़ा हमने अभी, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चंस हैं, फाइन, समझ लग गई। चलो, सो अच्छा लगा सेशन, लाइक शेयर भी करिएगा। Thank you very much for watching, take care, bye bye. Yes, hello everyone, welcome to MS Study Guru. So आज की इस वीडियो में हम simultaneous equations and recursive model के बारे में समझने वाले हैं। इकोनॉमेट्रिक्स की सीरीज का आपका ये अगला लेक्चर है। इससे पहले मैं इकोनॉमेट्रिक्स के बाकी के टॉपिक्स आपको कवर करवा चुकी हूँ। सो अगर आप पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं, इससे पहले वाले इकोनॉमेट्रिक्स के सारे लेक्चर्स भी जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। सो डिस्क्रिप्शन में आपको सभी डिटेल्स दी गई हैं, मेरे Telegram चैनल का लिंक, मेरी क्लासेस का लिंक, मेरे, अ, अ, इकोनॉमिक्स की, अ, बुक का लिंक, पेपर 1 की बुक का लिंक, सब कुछ आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। कंप्लीट कोर्स मेरा अनअकैडमी पर अवेलेबल है, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। मेरा डिस्काउंट कोड जो है वो भी आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। So let's start the session. जब मैं साइमल्टेनियस इक्वेशंस की बात करती हूँ Econometrics में simultaneous equations. So I am saying joint dependence of variables. इसके लिए एक ये डेफिनेशन यूज की जाती है, that is joint dependence of variables. अब देखिए, जब मैं साइमल्टेनियस इक्वेशंस की बात कर रही हूँ ना, आपको पता है इससे पहले हमने सारी ओएलएस की अजम्पशंस पढ़ी हुई हैं, तो एक ओएलएस की अजम्पशंस थी that there is no relationship between independent variable and error term. देखिए, violation, violation of the assumption of independence of independent, independent variable and error term. तो उसमें हमने पढ़ा था that there is no relationship between inter, uh, independent variable जो आपका x है यानी कि exogenous variable and error term, there is no correlation between them. But simultaneous equation model जो है ये इसी assumption का violation है, यानी कि जब आपका independent variable and error term में relationship exist कर रहा हो, simultaneous equation model उसी को बोलते हैं। So this is a violation of this assumption of OLS. अब इसके अलावा आ, हम साइमल्टेनियस, एक साइमल्टेनियस इक्वेशन मॉडल पर ना हम ओएलएस नहीं अप्लाई कर सकते। We can't apply OLS, that is ordinary least square, on a simultaneous equation models. क्यों? क्योंकि अगर आप अप्लाई कर दोगे तो इससे बायसडनेस की प्रॉब्लम आ जाएगी। याद करो हमने, मैंने वही कहा कि अगर आपने इससे पहले वाले लेक्चर्स नहीं देखे तो ये आपको समझ में नहीं आएगा, इसलिए इससे पहले वाले जरूर देख लीजिएगा। सो, अगर मैं साइमल्टेनियस इक्वेशन मॉडल पर मैं ओएलएस अप्लाई कर देती हूँ, ऑर्डिनरी लीस्ट स्क्वायर क्या है आपको इकोनोमेट्रिक्स के पहले लेक्चर में समझाया था, तो उससे बायसडनेस की प्रॉब्लम आ जाती है, यानी कि जो हमारी ब्लू प्रॉपर्टीज हैं वो सेटिस्फाई नहीं हो पाएँगी। ठीक है, तो हमारे एस्टिमेट्स जो है वो बायस्ड, एक क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, अगर आप साइमल्टेनियस इक्वेशन मॉडल पर ओएलएस अप्लाई कर दोगे तो रिजल्ट क्या होगा। तो अगर साइमल्टेनियस इक्वेशन मॉडल पर ओएलएस अप्लाई कर देंगे, रिजल्ट होगा biased and inefficient estimate, biasedness and you can say inefficiency, यानी कि बायसडनेस एंड इनएफिशिएंट एस्टिमेटर्स। ठीक है, तो एफिशिएंसी एंड बायसडनेस दोनों, अनबायसडनेस एंड एफिशिएंसी, ये हमारी प्रॉपर्टीज थी ब्लू की। ठीक है, इन दोनों की वायलेशन हो जाएगी अगर साइमल्टेनियस इक्वेशन मॉडल पे ओएलएस अप्लाई कर देंगे तो।
ठीक है। अब आ, कुछ साइमल्टेनियस इक्वेशन मॉडल्स के आगे मेथड्स होते हैं, लेट्स अंडरस्टैंड दैट मेथड्स। इनके बारे में हम ज़्यादा नहीं पढ़ेंगे, थोड़ा आपके नेट इकोनॉमिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से जितना इंपॉर्टेंट है उतना पढ़ेंगे। That is indirect least square method, ठीक है, that is two stage least square method and that is three stage least square method, three stage least square method, ठीक है। अब देखिए जो इनडायरेक्ट लीस्ट स्क्वायर मेथड है ना, इसको थोड़ा समझने का प्रयास करिएगा। आपका इनडायरेक्ट लीस्ट स्क्वायर मेथड, इसको एक बार मैचिंग से क्वेश्चन आया था इसमें से आपको, तो इसको मैच किससे करना था हमको, आईएलएस रिड्यूस्ड फॉर्म से। लीस्ट इनडायरेक्ट लीस्ट स्क्वायर के लिए हमको <clears throat> जो एक स्ट्रक्चरल मॉडल होता है has to be transformed into reduced form model, उसको रिड्यूस्ड फॉर्म मॉडल में बदलना पड़ता है। अब आप कहेंगे कि ये मैम आप कौन कौन सी नई नई टर्म्स बताई जा रहे हो, स्ट्रक्चरल मॉडल अब क्या है, ये रिड्यूस्ड फॉर्म मॉडल अब क्या है। आई विल टेल यू, मैं इसके बारे में आपको आ, मतलब शॉर्ट में जितना भी आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है बताऊंगी। तो मैचिंग में ऐसा आया था कि आईएलएस को मैच करना था, तो आईएलएस को रिड्यूस्ड फॉर्म इक्वेशन से मैच किया था, वो जो क्वेश्चन आया था उसमें हमने, वो सही था आपका। Indirect least square will be matched with reduced form model, क्योंकि इनडायरेक्ट लीस्ट स्क्वायर के केस में आपको एक स्ट्रक्चरल मॉडल में से रिड्यूस्ड फॉर्म मॉडल बनाना पड़ता है, ठीक है। सो, अब इसमें आपको याद रखने वाली बातें मेन ये है कि जो याद करो हमने आइडेंटिफिकेशन प्रॉब्लम में तीन तरह की इक्वेशंस पढ़ी थी, exactly identified, over identified, under identified पढ़ी थी। जो आपका इनडायरेक्ट लीस्ट स्क्वायर मेथड है ये अप्रोप्रिएट होता है किसके केस में, ये जो कंसेप्ट है ना ये बहुत डिटेल्ड कंसेप्ट है, इतना छोटा नहीं है, बहुत डिटेल्ड है। मतलब इसके लिए तो आप पूरा बुक एक पढ़ लेना अगर, तो अब भी इसकी डिटेल नहीं ख़त्म होगी, बहुत डिटेल्ड है ये कंसेप्ट। इकोनोमेट्रिक्स की पूरी बुक अगर आप पढ़ लेंगे ना, उसके अलावा भी इन कंसेप्ट्स में बुक के अलावा भी बहुत कुछ है और भी समझने के लिए, बहुत वाइड कंसेप्ट है। सो बट हमको आपके नेट इकोनॉमिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ों को करना है, जिस तरह से जिस तरीके से एनटीए क्वेश्चंस पूछता है हमको उन पर टारगेट करना है। So appropriate for exactly identified equations.
तीन तरह की इक्वेशंस की थी। इनडायरेक्ट लीस्ट स्क्वायर का मेथड अप्रोप्रिएट रहता है अगर इक्वेशंस एग्जैक्टली आइडेंटिफाइड है तो। Two stage least square appropriate रहता है, अप्रोप्रिएट फॉर एग्जैक्टली आइडेंटिफाइड। अच्छा, एग्जैक्टली आइडेंटिफाइड को हम एक और वर्ड के नाम से जानते हैं, जस्ट आइडेंटिफाइड, ठीक है, एग्जैक्टली और just identified and over identified, दोनों के केस में ये अप्रोप्रिएट रहता है। ये हमने आइडेंटिफिकेशन प्रॉब्लम में तीनों तरह की पढ़ा था, तीनों तरह के केसेस पढ़े थे, याद करो। If k minus m is equal to z minus one, that is exactly identified. K minus m greater than g minus one, that is over identified, है ना, किया था हमने। Three stage least square appropriate रहता है सिर्फ ओवर आइडेंटिफाइड के लिए, फॉर ओवर आइडेंटिफाइड इक्वेशंस, ठीक है। और इसके अलावा अभी आपका हम वो समझते हैं कि ये जो आपने पूछा था structural equation and reduced form model, ये क्या होता है, जो पूछा नहीं था आपके दिमाग में आया था कि what is reduced form model, what is reduced structural model. So let understand. Basically हम एक स्ट्रक्चरल मॉडल से एक रिड्यूस्ड फॉर्म मॉडल डराइव करते हैं, structural model and it is a reduced form model. जो एक स्ट्रक्चरल मॉडल होता है ना, इसमें dependent variable, dependent variable is function of, is function of independent exogenous variable. Here you will use the term exogenous variable. Yes, here you will use the term, sorry, exogenous नहीं, endogenous variable. Endogenous variable is a function of other endogenous variables, predetermined variables and error term. बना के दिखा देती हूँ, and error term. But reduced form model के केस में your endogenous variable is a function of only predetermined variable.
Pre determined variable basically वही है जो आपका एक्सोजेनस वेरिएबल, इंडिपेंडेंट वेरिएबल होता है, बट थोड़ा सा फर्क होता है exogenous variable and pre determined variable में। तो मैं बता, बता देती हूँ आपको एक इक्वेशन बनाकर यहाँ पर। मान लो आपका एक मॉडल है इस तरह से, चलो हो गया ठीक। So your model is like that, C T is equal to alpha naught alpha one Y T plus U T, ठीक है। Then your I T is a function of beta naught beta 1, then again yt plus beta 2 yt minus 1 plus error term ut. Then the third one is gt is a function of ct plus it, yt is function of plus gt. ये आपके पास जो मॉडल है ना, ये स्ट्रक्चरल मॉडल है। इसमें आप देखिए जो इक्वेशन है, this is your endogenous variable. Endogenous variable जो है that is a function of other endogenous variable, predetermined variables and error term. और इसी मॉडल से हम एक रिड्यूस्ड फॉर्म मॉडल इससे ड्राइव करते हैं। ड्राइव कैसे करते हैं वो आपके काम का नहीं है, डेरिवेशन इतना लंबा। You just remember कि जिस रिड्यूस्ड फॉर्म मॉडल में जो आपका इंडिगनस वेरिएबल होता है, this is endogenous variable ना, these are the endogenous variables. तो endogenous variables are the function of only predetermined variables. अब थोड़ा सा इन वेरिएबल्स में फर्क समझिए। देखिए ये जो आपका मॉडल है ना, इसमें आपका जो सी टी है, I T है, वाई टी है, ये इंडिगनस वेरिएबल्स है, इंडिगनस वेरिएबल्स है। अब एक चीज़ ध्यान से देखिए, ये इस इक्वेशन का सी टी जो है इस इक्वेशन में एज ए इंडिपेंडेंट वेरिएबल काम कर रहा है, कर रहे हैं ना। I T इस मॉडल में एज इंडिगनस था, इस मॉडल में जाके एज इंडिपेंडेंट वेरिएबल काम कर रहा है, दूसरी साइड पर हो गया है ना। इसी तरह वाई टी यहाँ पे इंडिगनस था, किसी और इक्वेशन में वो एज ए, जिसको आप एक्सप्लेनेटरी वेरिएबल भी बोल देते हो, है ना, एज ए इंडिपेंडेंट वेरिएबल काम कर रहा है, कर रहे हैं। तो इस मॉडल में ये जो वेरिएबल्स है ना, Y T minus one and G T, जो किसी और इक्वेशन में जाकर इंडिगनस वेरिएबल का रोल नहीं निभा रहे, ये दो वेरिएबल्स ये इंडिगनस वेरिएबल्स में है नहीं है। इनके अलावा बाकी सभी वेरिएबल्स ऐसे हैं जो इंडिगनस भी हैं, इंडिगनस हैं और साथ में इस साइड में आकर दूसरी इक्वेशन में एक्सप्लेनेटरी वेरिएबल का भी रोल निभा रहे हैं, है ना। बट ये जो दो वेरिएबल्स हैं Y T minus one and G T, ये आपके प्री डिटरमाइंड वेरिएबल्स हैं।
ठीक है, डिटर प्री डिटरमाइंड वेरिएबल्स। अब फर्क समझ लगा, एक्सोजेनस वेरिएबल एक होता है endogenous variable, that is dependent variable, साफ पता लग रहा है तीन डिपेंडेंट वेरिएबल्स। एक, एक हम बोलते हैं एक्सोजेनस वेरिएबल्स, ये मैंने आपको पहली क्लास में समझाए हुए हैं, क्लासिकल लीनियर रिग्रेशन मॉडल वाली क्लास में सारे एक्सोजेनस वेरिएबल्स, जिनको हम इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स बोलते हैं, जो इक्वेशन के इस साइड आते हैं, ठीक है। But exogenous and pre determined variables में यही फर्क है, जो प्री डिटरमाइंड वेरिएबल है वो किसी भी दूसरी इक्वेशन में एज ए इंडिजिनस का रोल प्ले नहीं कर रहे, जैसे Y T minus one and G T किसी भी दूसरे इक्वेशन में एज ए इंडिजिनस वेरिएबल का रोल प्ले नहीं कर रहे, तो ये प्री डिटरमाइंड वेरिएबल्स है, ठीक है। तो ये चीज़ फाइन। सो ये मैंने आपको ब्रीफ में इन दोनों के बारे में बता दिया, समझा दिया। अब हम आगे चलते हैं रिकर्सिव मॉडल की तरफ। एक minute, so let's go towards recursive model. Recursive model को ना हम ट्रायंगुलर मॉडल भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ट्रायंगुलर मॉडल भी बोलते हैं। सो रिकर्सिव मॉडल की एक पहचान होती है, फर्स्ट इक्वेशन इंक्लूड्स, लिख लीजिए, first equation includes only pre recursive model से आपको अब तक जितने भी क्वेश्चंस आए हैं ना, जो जितना मैंने रिकर्सिव मॉडल करवाया उसी में से आए हैं आज तक जितने भी क्वेश्चंस आपको आए हैं रिकर्सिव मॉडल से। First equation includes only predetermined variables at the right. Then second equation, second equation includes predetermined and, and endogenous variables. Endogenous के स्पेलिंग थोड़ा स्पेलिंग में अगर इधर उधर गलती हो गई तो वो ठीक कर लेना। Endogenous variables at the right. अब ये देखिए इसका क्या मतलब है। सो रिकर्सिव मॉडल के केस में ये मेरी जो पहली इक्वेशन है इसमें सिर्फ प्री डिटरमाइंड वेरिएबल्स आते हैं। प्री डिटरमाइंड वेरिएबल जो किसी दूसरी इक्वेशन में एज ए इंडिजिनस वेरिएबल का रोल नहीं निभा रहे, सिर्फ pre determined variable. So on X के एरर टर्म भी ले लो, एरर टर्म ले लेते हैं you one, ठीक है, पहली इक्वेशन। दूसरी इक्वेशन में उसने क्या कहा, क्या हो जाएगा, प्री डिटरमाइंड वेरिएबल्स हैं साथ में इंडिजिनस वेरिएबल भी आ जाता है। पहली इक्वेशन का ये जो इंडिजिनस वेरिएबल है दूसरी इक्वेशन में ये आ जाएगा, X K U two, समझे? फिर वाई थ्री में क्या होगा, वाई वन पहले का इंडिग्नस वेरिएबल इसमें आ जाएगा राइट हैंड साइड में, दूसरे का, दूसरी इक्वेशन का इंडिग्नस वेरिएबल यहाँ पे आ जाएगा राइट हैंड साइड में, so on X K U three so on, ऐसे ही चलता जाएगा ये सिस्टम, ठीक है। तो एक ट्रायंगल की शेप बना लेगा, इसीलिए इसको एक ट्रायंगुलर मॉडल बोलते हैं। मतलब हर एक इक्वेशन में आप देखो ना, एक एक वेरिएबल ऐड होता जा रहा है, पहली इक्वेशन का, अ, डिपेंडेंट वेरिएबल इस इक्वेशन में राइट हैंड साइड में आई जा रहा है, है ना। सो इस तरह का जो सिस्टम है इसको हम रिकर्सिव या ट्रायंगुलर सिस्टम बोलते हैं। हाँ, तो वही चीज़, अ, जो मैंने अभी आपको समझाई है, अगर उसको मैं थोड़ा लिखूँ बुकिश लैंग्वेज में, you can say endogenous variable in one equation may appear, एक वेरिएबल का जो, एक इक्वेशन का जो इंडिगनस वेरिएबल है वो किसी दूसरी इक्वेशन में एज ए एक्सप्लानेटरी वेरिएबल काम कर रहा है जाके, मे अपीयर एज एक्सप्लानेटरी यानी कि independent variable, explanatory variable in other equation, है ना। Endogenous variable in the first equation may appear as explanatory variable in other equation. आपको पता ना एक नॉर्मल जो हमारा मॉडल होता है इस तरह से, इसमें ये आपका एक्सप्लानेटरी वेरिएबल होता है, ये आपका डिपेंडेंट वेरिएबल होता है, है ना। तो एक इक्वेशन का इंडिपेंडेंट वेरिएबल यानी कि इंडिगनस वेरिएबल दूसरी इक्वेशन में जाके एज ए एक्सप्लानेटरी वेरिएबल काम कर रहा है। तो इसी तरह का सिस्टम जो है इसको हम कौन सा सिस्टम बोलते हैं, रिकर्सिव सिस्टम बोलते हैं, ठीक है। समझ गए बात को? चलो, सो इसका एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, अ, रिकर्सिव मॉडल का एक पॉइंट ये रहता है कि ओएलएस हम इस पर अप्लाई कर सकते हैं। ओएलएस कैन बी, इससे इस बार क्वेश्चन आया था, directly applied on each equation. इस मॉडल की हर एक ईच इक्वेशन पर ओएलएस अप्लाई हो सकता है। OLS can be applied directly on each equation of the recursive model. और एक वही अजम्पशन, क्योंकि recursive model basically simultaneous equation model का हिस्सा है, और वो वाली जो हमने चीज़ उसमें पढ़ी थी ना साइमल्टेनियस इक्वेशन मॉडल में, वो इसमें भी है। क्या पढ़ा था? Independent variables are correlated with the error term, याद आया? इसमें पढ़ा था। वायलेशन हो रही है इस अजम्पशन की, यानी कि independent variable and error term are correlated. तो वो वाली सेम अजम्पशन, वो वाली सेम थी चीज़ रिकर्सिव मॉडल में भी है, यानी कि इंडिपेंडेंट वेरिएबल इंडिपेंडेंट वेरिएबल वही है आपके जो एक्सोजेनस वेरिएबल्स हैं, are related with error term. ठीक है जी, फाइन।
Correlated with, yes you can use the word here correlated. तो यही था आपका simultaneous equation and recursive model का सारा इंपॉर्टेंट स्टफ। होपफुली आपको समझ में आ गया। ओके, सो अगर सेशन अच्छा लगा लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। Thank you for watching, take care, bye bye. Hello everyone, welcome to MS Study Guru. आज की इस वीडियो में इकोनॉमेट्रिक्स का अगला पार्ट यानी कि टाइम सीरीज एनालिसिस के बारे में बात करने वाले हैं। क्या क्या आज के लेक्चर में आपको मिलेगा? Time series analysis, cross sectional data, time series data और pool data, panel data, time series में स्टेशनरी, जो इकोनॉमेट्रिक्स का आपका मेन टॉपिक है, stationary in time series. Then इसमें हम स्टेशनरी को टेस्ट करने के जो कौन-कौन से डिटेक्ट करने के टेस्ट होते हैं वो पढ़ेंगे, और इसके बाद लैग्ड मॉडल्स के बारे में भी हम कुछ जानेंगे आज, ठीक है। सो, पूरी वीडियो को एंड तक देखिएगा। अगर, अगर आप नए आए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। इससे पहले मैं इकोनॉमेट्रिक्स के आपको बाकी भी टॉपिक्स करवा चुकी हुई हूँ UGC NET economics के पॉइंट ऑफ व्यू से, आप उनको ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। So let's start the session. Description में सारी डिटेल्स दी गई हैं, मेरी बुक की डिटेल्स, मेरी बुक्स की डिटेल्स, मेरी Telegram चैनल का लिंक भी दिया गया है, तो आप मुझे वहाँ पे फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा Telegram पे, क्योंकि वहाँ, वहाँ से आपको सारी क्लासेस की अपडेट्स मिल जाएंगी। तो let's start, let's start. तो पहले हम मतलब समझते हैं time series data and cross sectional data में, ठीक है। तो प्लस वाले जितने भी लर्नर्स हैं मैंने उनको time series, cross sectional, panel data, pool data, ये एग्जांपल्स के साथ अच्छे से क्लियर कट करवाया हुआ है, है ना। सो क्रॉस सेक्शनल डाटा, अब जब मैं टाइम सीरीज डाटा की बात करती हूँ, जब मैं वेरियस टाइम्स पर डाटा कंसीडर कर रही हूँ, अलग-अलग टाइम्स पर, ठीक है। इस क्रॉस सेक्शनल डाटा में टाइम एक ही है बट वेरिएबल्स अलग-अलग हैं, वेरियस वेरिएबल्स। जैसे मान लीजिए अगर मुझे डाटा लेना है, अ, इनकम पर, ठीक है, तो मैं 2010 से लेके 2022 तक की नेशनल इनकम कंसीडर कर रही हूँ। This is time series data. Trends, जिसको हम ट्रेंड्स, ट्रेंड्स कैसे ड्राइव होते हैं, ट्रेंड्स टाइम सीरीज डाटा से ड्राइव होते हैं, है ना। जो क्रॉस सेक्शनल डाटा है इसमें जो वेरिएबल्स हैं वो ज़्यादा होंगे बट टाइम सेम ही रहेगा। जैसे मैंने टाइम सेम लिया, मान लीजिए 2010 का, और इसमें मैंने अलग-अलग वेरिएबल्स पर कर रही हूँ, इनकम पर कर रही हूँ, एम्प्लॉयमेंट पर कर रही हूँ और, अ, पॉवर्टी पर, है ना, that number of variables, inequalities पर, but time period is same, the variables are more than one, वो क्रॉस सेक्शनल हो गया। अब आपने कभी सुना होगा एक पैनल डाटा और एक पूल डाटा होता है। देखिए इनमें छोटा सा ही डिफरेंस होता है एक।
Panel data and pooled data. By example, by definition ये दोनों डाटा जो होते हैं ना, इसको हम बोलते हैं जिसमें time series and cross sectional दोनों एलिमेंट्स हैं, ठीक है। Time series plus cross sectional दोनों एलिमेंट्स हैं, ठीक है। यानी कि अगर मैं कहूं कि मैं 2010 से 2022 तक का डाटा इकट्ठा कर रही हूँ, नेशनल इनकम पर भी, एम्प्लॉयमेंट पर भी, पॉवर्टी पर भी, तो ये बन गया आपका टाइम सीरीज भी एंड क्रॉस सेक्शनल भी, है ना, बन गया। तो ऐसा डाटा जिसमें टाइम सीरीज एलिमेंट भी है, क्रॉस सेक्शनल एलिमेंट भी है, उसको हम पैनल या पूल्ड डाटा बोलते हैं। But panel data and pooled data में भी डिफरेंस होता है। पैनल डाटा में क्या होता है कि जो आपके क्रॉस सेक्शनल डाटा के यूनिट्स होते हैं वो सेम रहते हैं। Units of cross sectional data same over time, but pooled data में होता है यूनिट सेम नहीं होते, units of cross sectional data changed over time. इससे आपको एक बार बहुत टाइम पहले एग्जाम में क्वेश्चन आया था, ऐसे करके क्वेश्चन था कि you are collecting data on hundred, same hundred, यहाँ पे वर्ड लिखा हुआ था, same hundred households on different points of time, different points of time, मतलब आप हाउस होल्ड्स पे डाटा इकट्ठा कर रहे हो, है ना, और अलग-अलग पॉइंट्स ऑफ टाइम पे इकट्ठा कर रहे हो, ठीक है। हाउस होल्ड्स पे डाटा इकट्ठा कर रहे हो, डिफरेंट वेरिएबल्स पर you can write here, but जो हाउस होल्ड्स है वो सेम है। अब यहाँ पे आपको क्रॉस सेक्शनल एलिमेंट भी दिख रहा है, टाइम सीरीज एलिमेंट भी दिख रहा है, है ना, यानी कि ये आपका पैनल डाटा है या पूल्ड डाटा बन सकता है, ठीक है। बट कैसे पता चलेगा पैनल है या पूल्ड है, क्योंकि यहाँ पे उसने सेम वर्ड यूज कर दिया। तो मैंने क्या कहा, जब यूनिट क्रॉस सेक्शनल का सेम रहता है तो वो पूल्ड नहीं होगा, वो पैनल होगा। अगर उसने सेम की जगह यहाँ पे डिफरेंट लिखा होता तो फिर ये पूल्ड होता, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। नेक्स्ट आपका जो टाइम सीरीज डाटा समझ में आ गया आपको। अब stationary in time series data क्या है? इकोनॉमेट्रिक्स में एक वर्ड होता है स्टेशनरी इन टाइम सीरीज। देखिए सिंपल सी चीज है, अगर तो एक टाइम सीरीज एनालिसिस में mean and variance, if mean and variance remains same throughout different time period, throughout different time period, मतलब अलग-अलग टाइम पीरियड में जो भी हमने ट्रेंड बनाया है अलग-अलग टाइम्स का, उसमें अगर मीन एंड वेरिएंस की वैल्यू सेम रहती है so that is stationary in time series, ठीक है। और अगर ये वैल्यू चेंज हो जाती है, if mean and variance both चेंज या फिर और ओनली मीन और ओनली वेरिएंस चेंज और ओनली वेरिएंस चेंज, ठीक है, throughout, throughout different time periods, तो ये आपका नॉन स्टेशनरी होगा। ठीक है, अब मैंने क्या कहा, चाहे मीन एंड वेरिएंस दोनों बदले, चाहे अकेला मीन बदले, चाहे अकेला वेरिएंस बदले, है ना, तो वो नॉन स्टेशनरी हो जाएगा। जब mean and variance observation to observation same रह रहे हैं तो वो स्टेशनरी है। जब मीन एंड वेरिएंस में से कोई एक भी बदल रहा है टाइम के अकॉर्डिंगली, है ना, तो वो आपका नॉन स्टेशनरी होगा, वो स्टेशनरी नहीं होगा। ठीक है, चलो, so this is the basic definition जो मैंने समझा दी है आपको अच्छे से। तो आगे चलते हैं रैंडम वॉक मॉडल की तरफ। सो इकोनोमेट्रिक्स में टाइम सीरीज में हम एक मॉडल पढ़ते हैं, रैंडम वॉक मॉडल। ये जो मॉडल है ना, इसमें आपको कुछ नहीं पढ़ना ज़्यादा, इसमें यही पढ़ना है। ये मॉडल जो है, ये model non stationary time series को डिपिक्ट करता है। रैंडम वॉक मॉडल बनता कैसे है, let's see. yt is equal to yt minus 1 plus et. This is a random walk model. ठीक है, और ये model non stationary time series से बिलोंग करता है क्योंकि इस मॉडल में mean and variance observation, mean तो सेम रहता है observation to observation, but variance जो है वो चेंज हो जाता है time to time. Random walk model में मीन सेम रहता है from time to time, but जो आपका वेरिएंस है, अब इसको प्रूव करना होगा डेरिवेशंस वगैरह से, बहुत सारी चीज़ों से, बट you don't need, क्योंकि UGC NET के लिए पढ़ रहे हैं तो उसमें आपको कोई डेरिवेशन सॉल्व करने को नहीं बोलेगा, तो इसलिए टाइम वेस्ट नहीं करने का। सो, इसमें मीन जो है वो टाइम टू टाइम सेम रहेगा, बट वेरिएंस जो है वो टाइम टू टाइम चेंज हो जाता है। ठीक है, तो इसीलिए इसको नॉन स्टेशनरी टाइम सीरीज बोला जाता है। अब आगे आपका आता है टेस्ट ऑफ स्टेशनरी। जैसे हमने हेट्रो के टेस्ट पढ़े, मल्टी कॉलिनैरिटी के टेस्ट पढ़े, इसी तरह अब स्टेशनरिटी के भी टेस्ट होते हैं। Test to detect stationarity in time series, time series में स्टेशनरिटी को डिटेक्ट करने के टेस्ट। ठीक है, तो सबसे पहला इसमें टेस्ट होता है जो एग्जाम में पूछा जाता है मैचिंग्स में, आपको मैचिंग में ये क्वेश्चन आता है, यूनिट रूट टेस्ट। और दूसरा एक टाउ टेस्ट भी इसको हम बोलते हैं, टाउ टेस्ट, क्योंकि इसमें जो स्टेटिस्टिक यूज होती है वो टाउ स्टेटिस्टिक यूज होती है। जैसे हमारा टी स्टेटिस्टिक होता है ना, ऐसे एक टाउ स्टेटिस्टिक होती है। टाउ टेस्ट में दो टेस्ट आते हैं, the first is Dickey Fuller test and the other is augmented Dickey Fuller test. Augmented Dickey Fuller test ये। तो ये हैं आपके तीन टेस्ट जो डिटेक्ट करते हैं स्टेशनरिटी इन टाइम सीरीज। अब इसमें जो यूनिट रूट टेस्ट है इसका मॉडल कैसे बनता है, जस्ट ये देख लीजिए। Y T is equal to constant Y T minus one plus U T, इस तरह से मॉडल बनता है जिसके थ्रू हम स्टेशनरिटी को डिटेक्ट करते हैं in the case of unit root test. ठीक है, तो ये वाई टी डिपेंडेंट वेरिएबल की वैल्यू है T time period, dependent variable की वैल्यू है टी माइनस वन पिछले टाइम पीरियड पे। अब ये लैग्ड मॉडल क्या होते हैं ये भी मैं आपको समझाऊंगी। This is a constant and this is a error term. अब जो आपका डिक्की फुलर टेस्ट आता है ना, अब इससे एक बार, इस बार एग्जाम में क्वेश्चन आया था, note that question. Dickey Fuller test जो है ये first order auto regressive model के लिए यूज होता है। किसके लिए यूज होता है? First order auto regressive model. मैं आपको ऑटो रिग्रेसिव मॉडल अभी समझाती हूँ। और जो ऑगमेंटेड डिक्की फुलर होता है ना, ये यूज होता है higher order auto regressive model में। Higher order auto regressive model में। एक और इन दोनों में डिफरेंस होता है, जो आपका डिक्की फुलर टेस्ट है वो उस केस में यूज होता है जब एरर टर्म्स कोरिलेटेड नहीं होती। ठीक है, ये क्वेश्चन इस बार एग्जाम में आया था कि अगर आपको स्टेशनरिटी को डिटेक्ट करना है और एरर टर्म्स कोरिलेटेड है तो आप कौन सा टेस्ट यूज करोगे। तो जब एरर टर्म्स कोरिलेटेड होती हैं, डिस्टर्बेंस टर्म्स जो हैं आपकी, तो आप augmented Dickey Fuller test use करते हो। इन तीनों टेस्ट में से augmented Dickey Fuller test use करोगे अगर आपकी एरर टर्म्स कोरिलेटेड है तो। ठीक है, तो अभी मैं आपको यहाँ पे दिखाती हूँ first order and higher order auto regressive model हम कैसे बनाएंगे। Just wait. Okay, सो जैसे मैंने कहा कि डिक्की फुलर टेस्ट जो है उसके केस में आपका first order auto regressive model use होता है, है ना। तो एक बार आपको एग्जाम में क्वेश्चन आया था डिक्की फुलर टेस्ट के केस में किस तरह का मॉडल यूज होता है, तो नोट डाउन कर लीजिए। Here it is delta Y T is equal to constant, constant मैंने यहाँ पे लैम्डा डाला है, that is Y T minus one plus U T. ये मॉडल यूज होता है फर्स्ट ऑर्डर ऑटो रिग्रेसिव के केस में। और जो हमने पढ़ा ऑगमेंटेड डिक्की फुलर टेस्ट, उसके केस में हमने क्या पढ़ा, higher order auto regressive model use होता है, है ना। तो वो higher order auto regressive model कैसे बनता है, let's see.
Here it, it would be delta yt is equal to lambda then yt। जैसे यहाँ फर्स्ट ऑर्डर का मतलब है कि ये जो मेरी लैग्ड वैल्यू है सिर्फ माइनस वन, यानी कि एक साल की ही लैग्ड वैल्यू मैंने यहाँ पे लिया, मतलब एक टाइम पीरियड का ही लैग लिया, सिर्फ वन टाइम पीरियड का यहाँ पे लैग था मेरे पास, that is first order auto regressive. जब मैं हायर ऑर्डर ऑटो रिग्रेसिव की बात कर रही हूँ तो एक से ज्यादा टाइम पीरियड्स का लैग है मेरे पास। जैसे मैंने यहाँ पे beta one Y T minus two लिख दिया, फिर मैंने beta two Y T minus three लिख दिया, सो ऑन एरटम, ठीक है। तो एक से ज्यादा टाइम पीरियड्स का लैग हो गया ना मेरे पास, तो ये higher order auto regressive model बन गया। समझ गए बात को? ठीक है। अच्छा, इसके बाद हम समझेंगे distributed lag model and auto regressive models क्या होते हैं। Let's understand auto regressive model में एंड डिस्ट्रीब्यूटेड लैग मॉडल में क्या फर्क होता है। डिस्ट्रीब्यूटेड लैग्ड मॉडल, इनमें क्या फर्क होता है, लेट्स सी। तो जो आपका ऑटो रिग्रेसिव मॉडल है ना, जैसे मैंने अभी दिखाया था आपको, it is yt is equal to alpha, that is a constant, beta 1, then मैंने यहाँ पे लिख दिया मान लो xt plus beta 2 yt minus 1 plus ut। अब मॉडल मैं पहले बना रही हूँ, मॉडल से ही आपको समझ में आ जाएगा दोनों में फर्क। यहाँ पे मैंने लिया alpha naught beta 1 then xt plus beta 2 then xt minus 1 plus ut। क्या समझ में आया आपको दोनों में डिफरेंस? तो डिफरेंस मुझे इनमें ये, ये समझ में आया, ये कांस्टेंट है, इसकी जगह पर अल्फा की जगह पर आप बीटा नोट भी ले सकते हैं, this is a constant basically, ठीक है। ये फर्क समझ में आया। जब मैं डिस्ट्रीब्यूटेड लैग मॉडल की बात कर रही हूँ तो इसमें लैग किसका आता है, एक्सप्लेनेटरी वेरिएबल का लैग आता है। किसका लैग आता है, लैग ऑफ एक्सप्लेनेटरी वेरिएबल, या you can say जो आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल है उसका। जब मैं ऑटो रिग्रेसिव मॉडल की बात कर रही हूँ इसमें किसका लैग आ रहा है, डिपेंडेंट वेरिएबल का लैग आ रहा है, ठीक है, डिपेंडेंट वेरिएबल का लैग आ रहा है। समझ गए बात, ये डिफरेंस है। अब ना एग्जाम में आपको एक बार एक दो बार क्वेश्चन है डिस्ट्रीब्यूटेड लैग मॉडल को मैच करने के लिए बोला जाता है। So you will match distributed lag model with Cox approach. तो डिस्ट्रीब्यूटेड लैग मॉडल की एक अप्रोच होती है जिसको हम कॉक अप्रोच का नाम देते हैं, इससे मैच करना पूछा जाता है। तो ये आपको नाम याद रखना है। If you have to match the distributed lag model, distributed lag model कौन सा है, कॉक अप्रोच। अब इसके बाद ना आपका, क्योंकि ये इकोनोमेट्रिक्स की सीरीज का लास्ट लेक्चर है, तो मैं कुछ छोटे छोटे टॉपिक्स इसमें आपको क्लियर करवा दूंगी जो आपको मैचिंग्स में पूछे जाते हैं। हमने हेटेरोसेडास्टिसिटी, मल्टीकोलिनियरिटी, ऑटोकोरिलेशन तीनों के टेस्ट किए हैं, टेस्ट किए हैं, टाइम सीरीज के भी टेस्ट कर लिए। इसके अलावा आपको एक और चीज़ के एग्जाम में टेस्ट पूछे जाते हैं, और कुछ नहीं, सिर्फ उसके टेस्ट पूछे जाएंगे, कॉजलिटी के। इकोनोमेट्रिक्स में एक टर्म होती है कॉजलिटी, इसके बारे में और कुछ नहीं पूछा जाता, इसके टेस्ट पूछे जाते हैं एग्जाम, ना ही आपके सिलेबस में मेंशन है। कॉजलिटी को डिटेक्ट करने के टेस्ट कौन से होते हैं, ऐसा क्वेश्चन में मैचिंग्स में पूछा जाता है, ठीक है। तो इसके दो टेस्ट होते हैं, एक सिम्स टेस्ट होता है करके और एक ग्रेंजर टेस्ट होता है। इससे आपको मैचिंग्स में क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे मेंशन किया। तो UGC NET economics के पॉइंट ऑफ व्यू से ना मैंने आपका इकोनोमेट्रिक्स वाला, ये सिर्फ मैंने देखिए इकोनोमेट्रिक्स वाला पोर्शन आपको कवर करवाया है, इसमें स्टैटिस्टिक्स वाला पोर्शन नहीं है। स्टैटिस्टिक्स वाला पोर्शन जो है ना वो मैंने आपको दूसरे चैनल पर करवाया हुआ है, अनअकैडमी UGC NET वाले पर, ठीक है। सो उस अगर आपको पूरा मतलब स्टैटिस्टिक्स भी देखना है तो आप वहाँ उस चैनल से सारी स्टैटिस्टिक्स की क्लासेस देख सकते हैं। सिम टेस्ट, अच्छा इसको सिम टेस्ट या सिम्स टेस्ट भी बोल देते हैं, सिम बेसिकली इकोनॉमिस्ट का नाम है इसलिए। तो जो स्टैटिस्टिक्स वाला पोर्शन है ना, जैसे आपका कोरिलेशन हो गया, रिग्रेशन हो गया, अपना प्रोबेबिलिटी हो गया है ना, ये सारे टॉपिक्स मैंने आपको अनअकैडमी UGC NET वाले चैनल पर करवाए हुए हैं। स्टैटिस्टिक्स वाला पोर्शन, ये जो पोर्शन था आपका ये सिर्फ इकोनोमेट्रिक्स वाला ही है। इसमें हमने simple linear regression model, hypothesis, power of test, types of errors हो गए, और गॉस मार्कोव थ्योरम हो गया, मल्टीकोलिनियरिटी वगैरह वाली प्रॉब्लम्स हो गई, और लॉजिट प्रॉबिट हो गया, और ये टाइम सीरीज हो गया, ये चीज़ें मैंने इसमें करवाई हैं। बाकी जो आपका प्रोबेबिलिटी है, कोरिलेशन रिग्रेशन है, सैम्पलिंग है, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन और अदर टाइप्स ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन है, वो मैंने आपको स्टेटिस्टिक्स में वाली प्लेलिस्ट वहाँ पे बनी होगी, तो अनअकैडमी वाले चैनल पे वो आप वहाँ से कर सकते हैं, ठीक है, फाइन। सो ओके, इसके बाद कौन सी सीरीज आप चाहते हैं इकोनोमेट्रिक्स के बाद आप कौन सी सीरीज चाहते हैं, कौन से यूनिट की सीरीज मैं इस चैनल पर स्टार्ट करूं, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और ये वाली सीरीज आपको कैसी लगी ये भी ज़रूर बताइएगा, ठीक है। चलो जी, okay, thank you, take care. और अगर आपको ये सीरीज अच्छी लगी है ना तो लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you.